Okay, so hello everyone, welcome you all to this twelfth standard. सबसे पहले तो बहुत सारा वेलकम है आप लोगों को। आप लोग इलेवेंथ सक्सेसफुली या आपके चाहत के हिसाब से या जैसा आपने सोचा होगा उससे कम तरीके से, जिस भी तरीके से आप इलेवेंथ ख़त्म कर चुके हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर दैट। भूल जाना है कि क्या हुआ इलेवेंथ में हमारे साथ, कितना चीज़ें हो पाया, कितनी चीज़ें हमसे हो पाई, कितनी चीज़ें नहीं हो पाई, कितना हमारा बैकलॉग है, वो सारी चीज़ों को फ़िलहाल अपने दिमाग से उठा के साइड में रख देना है। और हम आ चुके हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के सिलेबस को स्टार्ट करने के लिए। तो this is the last week of March, mostly first week of April वगैरह से हर जगह आपको ट्वेल्थ का सिलेबस स्टार्ट होता दिख रहा होगा। हो सकता है कहीं कहीं जगह ऑलरेडी स्टार्ट हो गया होगा, but I think this is the ideal time जहाँ पे हमने ट्वेल्थ का सिलेबस एक्चुअल में स्टार्ट करना चाहिए, राइट। सो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं ट्वेल्थ का सिलेबस। जो इलेवंथ वाले लोग हैं, अगर इलेवंथ वाला कोई भी इंसान है जो इस चैनल पर सब्सक्राइब्ड है, जो भी इस वीडियो को देख रहा होगा, टेंथ पास करके जस्ट इलेवेंथ में आए हुए होंगे, उन लोगों को मैं बता दूं कि हमारे चैनल पे ऑलरेडी इलेवेंथ के ऑलमोस्ट सारे चैप्टर्स की सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। बस मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड के आगे के जो आखिरी के चैप्टर्स है, एस एच एम ऑसिलेशन वाला पार्ट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स तो हालांकि हम अभी करेंगे, लेकिन एस एच एम और साउंड वेव्स वगैरह वाला जो आखिरी के दो तीन चैप्टर है बस वो बचे हुए हैं जो हम एंड तक कर लेंगे। लेकिन वहाँ तक मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड तक, starting from units and measurement भी नहीं, उसके पहले basic mathematics required for physics के ऊपर मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, वहाँ से लेके आपको सीधा सीधा ये वाला जो टाइम है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड तक का, इतना सारा का सारा कंटेंट इस चैनल पे मिल रहा होगा। तो आप जाकर उन सारी प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सारी चीज़ें बहुत इन डेप्थ में, डिटेल में सारी चीज़ों की रिकॉर्डिंग रखी हुई है जो हमने लास्ट ईयर लाइव स्ट्रीम किया था, सही है। तो आप वहाँ से जाके इलेवेंथ का अपना सिलेबस स्टार्ट कर सकते हैं। The earlier you start the better you get, सही है। तो आपके पास उतना एक टाइम का एडवांटेज रहेगा कि आपने उतना जल्दी स्टार्ट किया। Okay, keeping eleventh standard students aside, twelfth वालों हेलो, वेलकम यू ऑल, है ना। अगेन आप सब लोग आ चुके हैं इस चैनल पे और अब हम आज से स्टार्ट करने वाले हैं electric charges and field के ऊपर डिस्कशन, सही है। ये हमारा पहला चैप्टर होता है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, और साथ ही साथ ये चैप्टर, जैसे हम बोलते हैं ना कि इलेवेंथ में अगर आप देखोगे तो पहला चैप्टर यूनिट एंड मेजरमेंट होता है। इलेवेंथ के जो स्टार्टिंग के चैप्टर्स है वो काइंड ऑफ आपको बस फिजिक्स का इंट्रोडक्शन दे रहे होते हैं, आप फिजिक्स में एंटर कर रहे होते हो। लेकिन जब आपका ट्वेल्थ का चैप्टर जो है, ट्वेल्थ के बिगिनिंग आप करते हो, तो ये जो फर्स्ट चैप्टर इटसेल्फ है ये बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है। electrostatics जो कि दो चैप्टर्स से कंसिस्टिंग होता है, पहला electric charges and field, आपके एनसीईआरटी के हिसाब से दो चैप्टर्स है, पहला electric charges and field और दूसरा पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस। इस सबको मिला के हम बोलते हैं electrostatics. और ये जो electrostatics वाला पोर्शन है, ये electrostatics आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आपके आ, हर साल के जेई के पेपर में दो से तीन क्वेश्चन आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक से देखने ही देखने मिलने वाले हैं फॉर श्योर, है ना।
नीट के टर्म्स में भी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर। तो आप चाहे बोर्ड्स दे रहे हो, चाहे आप जेई नीट किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो, electrostatics का ये पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसीलिए और साथ ही साथ ये चैप्टर लेंदी भी है, है ना। यहाँ पे जो टॉपिक आपका कवर होने वाला है वो काफ़ी सारा है, तो आपको ढेर सारे लेक्चर्स कवर करने पड़ेंगे इसमें, है ना। हाउएवर आई ट्राई कि हम जितना जितना चीज़ें मैक्सिमम एक एक लेक्चर में कवर कर सके, सो that हमारे नंबर ऑफ लेक्चर्स कम हो। लेकिन however that doesn't change anything about the total content hours, जितने भी घंटे का वो टोटल कंटेंट होने वाला है। तो सारी चीज़ें आपको पढ़ना काफ़ी ज़्यादा पड़ने वाला है, लेंथ ज़्यादा होने वाली है, तो कॉन्सेप्ट्स आपको बहुत सारे पढ़ने हैं, that is the only thing. लेकिन सारी चीज़ें एक दूसरे के साथ में रिलेटेड रहेगी, तो इसीलिए it is very the best practice would be कि आप स्टार्ट करेंगे लेक्चर नंबर वन से और सारी चीज़ें सीक्वेंशियली देखते चले जाएंगे। ट्वेल्थ जस्ट स्टार्ट हो रहा है, तो अभी पहले एक दो महीने आप लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होगा, तो it is better कि आप अभी से चीज़ें बैकलॉग नहीं बनने दें। और साथ ही साथ रोज़ का डेली बेसिस पे जो भी हम यहाँ पे लाइव लेक्चर में कवर कर रहे हैं, अगर आपका पॉसिबल है आप रात को ग्यारह बजे यहाँ पर लाइव आएँ इस चैनल पे और लाइव अटेंड करें। अगर फॉर सम रीज़न आप नहीं अटेंड कर पा रहे तो फिर ये आपके लिए एनीवेज ये स्ट्रीम अवेलेबल रहेगी चैनल पे, तो अगले दिन सुबह उठते ही अ, अगले लाइव क्लास के पहले आप ये लेक्चर देख लें, सो that उससे क्या होगा कि आप एक राइट पेस से भी आगे बढ़ते रहेंगे और साथ ही साथ नेक्स्ट लेक्चर में आपको जो भी प्री रिक्विजिट्स की आवश्यकता होगी, जो भी मैंने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस किया रहेगा, वो सारी की सारी चीज़ें आपको देखने मिलेगी। एक आखिरी चीज़ before I actually get started, I know कि मैंने बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया, लेकिन just because we are starting off with twelfth standard, इसलिए इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें बताना। अगर आप इस स्ट्रीम को बाद में देख रहे हैं रिकॉर्डेड वर्जन में, तो feel free to switch this to one point two five x या वन पॉइंट फाइव एक्स, जिस भी मैक्सिमम स्पीड में आप चीज़ें ग्रास्प कर सकते हो उस स्पीड पे इसको आ, ले जाके देख लेना। उससे क्या होगा, एनीवेज अगर आप लाइव में रहते हो तो लाइव में रहने के अलग पर्क्स है, रिकॉर्डेड वर्जन देखने के अलग पर्क्स है। लाइव में अगर आप हो तो यहाँ पे आप, जैसे यहाँ पे एक कोको जी का मैसेज आया हुआ है, मैं देख रहा हूँ, दो मिनट आपका, आपको देख के रिप्लाई करूँगा। लेकिन इस तरीके से हम you know live interaction कर सकते हैं। अगर आप लाइव सेशन अटेंड करते हो, कोई चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आ रही है आप तुरंत यहीं कहीं पूछ सकते हैं and then we can discuss it further, है ना। वहीं पर अगर आप रिकॉर्डेड वर्जन में देख रहे हो तो आपके पास एक पर्क ये रहेगा कि ठीक है आप लाइव चैट नहीं कर सकते, आप कमेंट्स में डाल सकते हो अपनी क्वेश्चन क्वेरी जो भी है और मैं उसको बाद में रिस्पॉन्ड बैक कर दूंगा। लेकिन एट the same time अब एक एडवांटेज वुड बी कि आप इसको one point two five x या वन पॉइंट फाइव एक्स पे जिस भी स्पीड में आप चीज़ें ग्रास्प कर सकते हो उस स्पीड पे शिफ्ट करके थोड़ा बहुत अपना टाइम जो है वो सेव कर सकते हो। सही है। Okay, so those are the only things that I wanted to share and we can get started. ठीक है, टेन डेज़ में मेरी जेई है और फील नहीं हो रहा है, फील नहीं हो रहा है, फील नहीं हो रहा है मतलब I know कि हाँ अप्रैल फर्स्ट वीक से आप लोग एग्ज़ाम्स चालू हो जाएंगे, तो आ, दस दिन में ही एग्जाम्स है, करेक्ट? तो दस दिन में एग्जाम है तो आपको लास्ट फाइनल रिविजन्स चल रहे होंगे, है ना। आ, आपके लिए लास्ट मोमेंट के लिए अगर आप चाहते हो कि मैं आपको कुछ बताऊं तो the only thing I would say is कि मॉक टेस्ट देते रहें, है ना। दो तीन एटलीस्ट दो तीन चार मॉक टेस्ट अभी बचे हुए दस दिनों में दे देना, वन थिंग। उससे आपको टाइम का बहुत स्ट्रॉन्ग अंदाज़ा रहेगा कि तीन घंटे कितने देर में निकलते हैं, आप कौन से सब्जेक्ट पे कितना टाइम दे पा रहे हैं, कितना आपको एक्चुअल में मिलता है कि आप पूरा पेपर अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, and all of those things. तो आपको जो पेपर सॉल्विंग वाली चीज़ें हैं वो आपको हेल्प हो जाएगी, वो चीज़ों को आपको थोड़ा उसके साथ कंफर्टेबल होने में, that is one thing. और उसके अलावा जैसा कि मैं बार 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 अपने हर चीज़ हर स्ट्रैटेजी वीडियोस में बोलता हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जितने देख कर जा सको चले जाना, याद नहीं करने बोल रहा हूँ, समझ के जाने बोल रहा हूँ, because question repeat नहीं होगा लेकिन क्वेश्चंस की लाइन सेम हो सकती है, टॉपिक सेम हो सकता है। अगर आप कोई जितने ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख कर जाओगे उतना आपके लिए बेटर रहेगा। सही है। सिर्फ आपका केटीजी का बैकलॉग बचा है। ओहो, आरती शर्मा, आपका असली नाम मैं भूल गया। I know कि ये आपके I think mom का आईडी है, सार्थक नाम था क्या आपका? सिद्धार्थ, सॉरी मुझे ऐसे याद आ रहा था। Okay Siddharth, cool. Okay so guys let's get going, है ना। Electric charges को शुरू करते हैं। तो Electric Charges में सबसे पहली चीज़ जो हमको देखना है that is charge, है ना। आज का पूरा का पूरा लेक्चर हमारा डिपेंडेंट होने वाला है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। Lecture number one will be based on electric charges, जो आपने थंबनेल पे भी देख लिया होगा। तो आज हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन Electric Charges के बारे में होने वाला है। अगेन ट्वेल्थ स्टार्ट हो रहा है, बहुत एक्साइटिंग होने वाला है, है ना। पहला लेक्चर जो है यहीं से आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें स्टार्ट हो रही है, तो इसीलिए यहाँ से कोई भी चीज़ मिस आउट मत करना। सारी चीज़ों को बहुत ध्यान से देखना, सारी चीज़ों को बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। सबसे पहली चीज़ है चार्ज। चार्ज के बारे में डिस्कस करेंगे। चार्ज होता क्या है, है ना। जब आप, तो मैं आपको एक ट्वेल्थ का ओवरव्यू दे दूँ। मैंने इस चैनल पे एक और वीडियो बना रखा हुआ है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो वो भी देख लेना। वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इंट्रोडक्शन टू ट्वेल्थ physics, है ना, एक वीडियो बना हुआ है इस चैनल पे इंट्रोडक्शन टू ट्वेल्थ physics, वो जाके देखना। वहाँ पे मैंने आपको बताया है कि ट्वेल्थ physics का सिलेबस क्यों इस तरीके से डिफाइंड है, क्यों हम electrostatics से स्टार्ट करते हैं और क्यों हम सीधा जाकर एंड में सेमीकंडक्टर्स पे एंड करते हैं ना। तो ये सीक्वेंस का इंपॉर्टेंस क्या है, आ, हमको चैप्टर की प्रिपरेशन किस सीक्वेंस में करनी चाहिए, क्या एनसीईआरटी का सीक्वेंस सही है, क्या हमने वही सीक्वेंस फॉलो करना चाहिए, हमने अपने मन से अपने ईज़ के हिसाब से सब्जेक्ट या टॉपिक्स चुन चुन के या चूज़ करके उस सीक्वेंस में पढ़ना चाहिए। ऑल ऑफ these things मैंने उस वीडियो में डिस्कस कर रखा है, तो उसको ज़रूर देख लेना। लेकिन उसके स्टार्टिंग वाले पोर्शन में जो मैंने एक बात बोली थी वो यहाँ पे रिपीट कर देता हूँ। electrostatics में हम बात करने वाले हैं एक रुके हुए चार्ज के बारे में। तो एक चार्ज जो अपने जगह पर रुका हुआ है, हम उसकी सारी की सारी स्टडी करने वाले हैं, उससे रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन हम निकालने वाले हैं, उससे रिलेटेड सारी एनालिसिस हम करने वाले हैं। और इसीलिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि हम उस चार्ज को समझें, है ना। वो जो चार्ज है उसका इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि चार्ज है क्या चीज़, जिसके बारे में हम सारी चीज़ें अब स्टडी करने वाले हैं। तो चार्ज का बड़ा सिंपल सा मतलब है Electric charge is basically the intrinsic property of matter due to which it experiences a force when placed in an electromagnetic field. इसका मतलब अगर मान लेते हैं मैं जहाँ पर इस रूम में बैठा हूँ, इस रूम में अगर एक इलेक्ट्रो, अगर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मतलब सभी को पता है कि अगर मान लेते हैं इधर एक positive प्लेट है, इधर एक negative प्लेट है, तो यानी यहाँ पर एक Electric Field एग्जिस्ट कर सकती है, या यहाँ पर एक नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है, यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट कर सकती है, या दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है। तो अगर कहीं पर भी मेरे पास एक इस तरीके की एक, अ, इलेक्ट्रो, अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मौजूद है और अगर उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में मैं आकर बैठता हूँ और मेरे ऊपर अचानक से एक फोर्स एक्ट करने लगता है, इसका मतलब मैं एक चार्ज हूँ, है ना। तो चार्ज एक ऐसा पार्टिकल होता है, एक ऐसा, अ, मैटर है, मैटर की एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो एक्सपीरियंस करने लग जाएगी फोर्स जब भी आप उसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में लेकर जाओगे, है ना। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में जाने के बाद अगर कोई भी मैटर एक फोर्स एक्सपीरियंस करने लगता है, इसका मतलब उसके ऊपर चार्ज है। और ये चार्ज जो है, this electric charge is basically an intrinsic property. Intrinsic property का क्या मतलब होता है ये भी हम लोग इलेवेंथ में एक बार पढ़ चुके हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि किसी भी मटेरियल की खुद की एक fundamental प्रॉपर्टी, एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसको आप और ज़्यादा डिटेल में या और डेप्थ में जाके नहीं समझा सकते। जैसे मास, अगर मैं बोलता हूँ मेरा मास टेन के जी है, तो मैंने टेन के जी अपना मास बोला, अब मैं इसको और क्या डिफाइन करूँ? अब आप बोलोगे कि अच्छा टेन के जी मास मतलब क्या? टेन के जी मास मतलब टेन के जी मास है ना, it is the fundamental property. Mass मतलब हम मास को डिफाइन ज़रूर करते हैं कि एनीथिंग, uh, मतलब वैसे तो हम मैटर को इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि anything which has mass and volume is called matter, है ना, ऐसा हमारा मैटर का डेफिनेशन होता है। लेकिन क्या आप समझा सकते हो कि मास क्या होता है एक्चुअल में, है ना? अब उसकी कुछ डेफिनेशन आप बना के बता सकते हो, लेकिन एट दी एंड क्या होगा कि mass is a intrinsic property of matter, मतलब हर एक मैटर के पास में ये प्रॉपर्टी तो होने ही होने वाली है। उसी तरीके से charge is also an intrinsic property, मतलब एक fundamental प्रॉपर्टी किसी भी मैटर की, सही है। तो अगर आप कोई भी बॉडी को लेते हो, कोई भी पार्टिकल को लेते हो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में रखते हो, अगर उसके ऊपर फोर्स एक्ट करने लगा, इसका मतलब उसके ऊपर electric charge है। मेरी बात क्लियर हुई? मेरी बात समझ में आई? Sir I have not purchased any P Y Q book, when should I take it? अभी आप ट्वेल्थ मूविंग हो, correct Siddharth? You are moving to twelfth now, है ना? तो what I would suggest is कि आप, uh, पी वाई क्यूज़ की किताब at this point of time मत लेना, है ना, क्योंकि अभी क्या होगा, अभी जेई 2024 चल ही रहा है, है ना, इनका अप्रैल अटेम्प्ट हो जाने दो, मई जून जुलाई के आसपास में, मई जून तक ही आपको, अ, जो नई पी वाई क्यू बुक मिलेगी मार्केट में, उसमें 2024 जेई के भी क्वेश्चंस होंगे, है ना। तो अगर अभी आप लोगे तो आपको जेई मेंस 2024 के हो सकता है मैक्सिमम से मैक्सिमम जनवरी अटेम्प्ट तक के क्वेश्चन मिल जाए। एक दो महीने रुक जाते हैं, अप्रैल अटेम्प्ट भी हो जाने देते हैं, उसके बाद में उनके भी क्वेश्चन जब इंक्लूड हो जाए तब हम बुक खरीदेंगे, ठीक है, पी वाई क्यूज़ की। तब तक आपको पी वाई क्यूज़ के बारे में चिंता नहीं करनी है, अभी आप जस्ट ट्वेल्थ मूव कर रहे हो।
मैं यहाँ पर इन लेक्चर्स में आपके, अगर आप ऑलरेडी मेरे लेक्चर्स फॉलो करते आ रहे हो, मैं पुराने लेक्चर्स के बारे में भी बात बता दूँ और अभी के लिए भी ये सारी बातें बता दूँ कि यहाँ पर जब मैं कोई भी चैप्टर या कोई भी टॉपिक कवर कर रहा होता हूँ तो उन लेक्चर के बीच में जो भी मैं एग्जांपल्स देता हूँ या जो भी मैं क्वेश्चंस करवाता हूँ, most of them are P Y Qs, है ना। तो मैं आपको बहुत अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस नहीं सेट करके देता, मैं एकदम दूर के आपके रोडो वगैरह के क्वेश्चन उठा के एच सी वर्मा के क्वेश्चन, एच सी वर्मा से कुछ कुछ क्वेश्चन होते हैं जो एक्चुअल में कॉन्सेप्चुअल डेप्थ डेवलप करते हैं, लेकिन मैं ऐसे दुनिया के बाहर से कोई ऐसे बहुत हार्ड क्वेश्चंस ढूंढ ढूंढ के नहीं लेके आता आपके लिए यहाँ पर कि मैं आपको ऐसे हार्ड क्वेश्चन करवा दूँ जिससे आपको लगे कि यार सर तो बढ़िया पढ़ा रहे हैं, लेकिन उस क्वेश्चन का कोई मतलब ही नहीं है, है ना। इसलिए मैं ट्राई करता हूँ कि मैक्सिमम क्वेश्चंस मेरे पी वाई क्यूज हो या at least based on the same lines हो जैसे प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं, सो that आपको एक्चुअल में पता चले कि जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में उनका लेवल क्या है, है ना। That's it. तो और मैं आपको मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में बता भी दूंगा कि इस तरीके के क्वेश्चंस जनरली जेई में पूछे जाते हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस जनरली नीट में पूछे जाते हैं, है ना। तो इसलिए it will become clear to you. तो at this point of time it is fine, है ना। अभी पी वाई क्यूज़ के ऊपर चिंता नहीं करनी है, एक बार 2024 के पी वाई क्यूज़ आ जाए बुक्स में, उसके बाद हम बुक खरीदेंगे। उसी टाइम मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कौन सी बुक आपको खरीदनी है एंड ऑल, ठीक है। तो वह सारा डिस्कशन हम आज से एक दो महीने बाद में कर रहे हैं, ठीक है। I am just solving Cengage illustration and exercise just exactly this is more than enough. लेकिन ये शिद्दत से करना पड़ेगा, ऑफ कोर्स शिद्दत से करना पड़ेगा, मतलब आप चीज़ें स्किप नहीं कर सकते। अगर आप एक्सरसाइज से कर रहे हो तो आप चुन चुन के सिर्फ आसान आसान क्वेश्चंस जो जो मेरे से बन जाते हैं वो नहीं कर सकते, है ना। आपको you have to keep it a fair split, a fair mix of questions. तो अगर आप पूरी एक्सरसाइज नहीं कर पाते, अगर रियलिस्टिकली पूरी एक्सरसाइज वैसे तो करनी चाहिए, एक्सरसाइज का हर एक क्वेश्चन आपको कुछ ना कुछ अलग इंसाइट देकर जाएगा। सेंगेज में कहीं पर भी एडिशनल ऐसे क्वेश्चंस लगता नहीं कि ज़बरदस्ती बस नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ाने के लिए बना दिए गए हैं, वहाँ पे हर एक क्वेश्चन से आपको कुछ ना कुछ नया चीज़ सीखने ही मिलेगा। तो इसलिए it is better कि अगर पॉसिबल है तो आप एक्सरसाइज के सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें, सही है, और एक्सरसाइज पूरी की पूरी सॉल्व करें सेंगेज की, और साथ ही साथ इलस्ट्रेशंस तो एक्चुअल में काफ़ी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग होते हैं, तो इलस्ट्रेशंस भी आपको बहुत हेल्प करेंगे, सही है। तो for now yes keep going with the same thing, right. Okay, तो मैंने आपको समझा दिया कि चार्ज क्या होता है। अब चार्ज अगर आपको समझ में आ गया है तो इसका सिंबल समझ लो। जब कभी अब मैं अभी से Electric Charges and Field या electrostatics या पूरा ट्वेल्थ होते तक जब कभी भी मैं चार्ज की बात करूंगा, मैं चार्ज को रिप्रेजेंट करूंगा विद द सिंबल क्यू, है ना। जैसे हम करंट को आई से रिप्रेजेंट करते थे, रेजिस्टेंस को आर से रिप्रेजेंट करते थे, पोटेंशियल को वी से रिप्रेजेंट करते थे, उसी तरीके से चार्ज को हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, सही है। इसमें भी कहीं कहीं आपको कैपिटल क्यू दिखेगा, कहीं कहीं आपको स्मॉल क्यू दिखेगा, तो उससे भी चिंता नहीं करनी है, दोनों वन एंड द सेम चीज़ है, ठीक है। एसआई यूनिट क्या है चार्ज का? एसआई यूनिट होता है चार्ज का कूलम, ठीक है। तो अगेन ये भी एक यूनिट है जिसको हम यूज़ करेंगे जब कभी हम चार्ज के बारे में डिस्कशन कर रहे होंगे, ठीक है।
वन थिंग कि charge is a scalar quantity. Charge का कभी आपको डायरेक्शन नहीं मिलेगा। मैं कभी आपको ये नहीं बोलूँगा कि मेरे पास एक चार्ज है जो कि है फाइव कूलम इन द नॉर्थ, क्योंकि कोई सेंस ही नहीं बनता है ना। Five coulomb in the north का क्या सेंस है? अगर मेरे पास कोई एक चार्ज है, मेरे पास कोई एक पार्टिकल है जिसके ऊपर दो कूलम का चार्ज है, मतलब दो कूलम का चार्ज है, दैट्स इट, है ना। तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है, ये एक स्केलर क्वांटिटी है और इसके ऊपर कोई भी डायरेक्शन से इसका कोई लेना देना नहीं है, कोई वास्ता नहीं है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि चार्ज से रिलेटेड जो भी चीज़ें हम पढ़ेंगे वो सारी की सारी स्केलर ही रहेगी। कुछ कुछ चीज़ें आएगी जहाँ पर आपका जो डिस्टेंस है that will be measured in terms of position vectors या डायरेक्शन वेक्टर्स, तो वहाँ पे डायरेक्शंस आएंगे और वो कुछ क्वांटिटीज़ जो है जैसे Electric Field है, इलेक्ट्रिक, Electric Field हो गया, फिर फोर्स हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें वेक्टर क्वांटिटी रहने वाली है जिसके बारे में अभी हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल ये समझना इंपॉर्टेंट है कि चार्ज जो है अपने आप में, charge itself is a scalar quantity, ठीक है, कूल, ओके। तो चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है। अब मैं टाइप्स ऑफ charges की बात कर लेता हूँ, है ना। तो चार्ज हमको समझ में आ गया कि एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है किसी भी मैटर की, कोई भी ऐसा मैटर जिसके पास चार्ज है, अगर आप उसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में ले जाकर रखोगे उसके ऊपर एक फोर्स एक्ट करने लगे, सही है। और फिर मैंने आपको बता दिया कि इसका सिंबल क्यू है, इसका ऐसा यूनिट कूलम्ब है और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। टाइप कितने होते हैं चार्ज के? यूजुअली दो type, positive charge, negative charge, हर किसी को पता है। positive charge क्या होता है कि इसको कैसे एक्सप्लेन किया जाए, है ना। positive charge क्या होता है, negative charge क्या होता है। तो जैसे आपके पास मैग्नेट में नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है, उसी तरीके से अगर आप electrostatics में Electric Field के टर्म्स में बात करें तो एक positive charge और negative charge होता है, है ना। अभी positive और negative charges क्या है, ये कहाँ से आते हैं, किसकी वजह से आते हैं, रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, सारा का सारा डिस्कशन हम अभी बस कुछ मिनटों में करेंगे, सही है, क्लियर है। तो टाइप्स ऑफ charges, दो ही प्रकार के charges, positive charge या negative charge. आगे बढ़ के समझने का ट्राई करते हैं कि फंडामेंटल charged particles हम किसको बोलते हैं। फंडामेंटल charged particles मतलब एक ऐसे basic fundamental units of charge जिनके टर्म्स में हम चार्ज को मेजर कर सकते हैं, जिनके वजह से किसी भी बॉडी पे चार्ज आता है। मान लेते हैं मैंने बोला कि मेरे पास एक बॉटल है, मेरे पास एक बॉटल है, ये बॉटल के ऊपर मैंने बोला कि मेरे पास फाइव कूलम चार्ज है। अब फाइव कूलम अगर चार्ज है तो इसके ऊपर फाइव कूलम आया किसकी वजह से, वो जानना ज़रूरी है ना। तो इसके ऊपर फाइव कूलम आया कैसे? इसके ऊपर फाइव कूलम आया because of some charge particles, है ना। पाँच कूलम का एक बड़ा सा चार्ज आके तो इसके ऊपर नहीं बैठा होगा, कुछ छोटे छोटे charged particles होंगे जो इसके ऊपर आके बैठे हैं, जिसकी वजह से इसका जो टोटल चार्ज है वो फाइव कूलम हो गया। तो यही जो ऐसे छोटे छोटे charged particles होते हैं, जो बेसिक फंडामेंटल charged particles होते हैं, उनके बारे में अभी हम डिस्कशन करेंगे कि क्या होते हैं वो बेसिक फंडामेंटल charged particles और उनके ऊपर चार्ज क्या होता है, उनका मास क्या होता है, ऑल ऑफ दोज थिंग्स, है ना। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आप बचपन में भी पढ़ चुके होंगे, तो कहीं कहीं बहुत सारी चीज़ों का आपको रिकैप लगेगा कि सर ये चीज़ें तो पता है, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें समझना, because हो सकता है यहाँ से आपको एटी नाइन्टी परसेंट चीज़ें पता हो, लेकिन जो टेन ट्वेंटी परसेंट चीज़ें मैं बताऊँगा और जो आपको पहले से नहीं पता थी वो सारी चीज़ें भी जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो भी आपके आगे के क्वेश्चन सॉल्विंग में या आगे के कॉन्सेप्ट्स में या आपके एग्जाम में पूछे जाने सवालों में पूछे जाने वाले <laughs> सवालों में कंट्रीब्यूट करेंगे, सही है। तो इसीलिए यहाँ पे हम जो भी चीज़ें डिस्कस करें इनको बड़े ध्यान से समझना, सही। फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल्स कौन कौन से होते हैं? तो पहला फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल हमारा होता है इलेक्ट्रॉन, है ना, सबको पता है, बचपन से सबने सुना हुआ है। इलेक्ट्रॉन क्या होता है? इलेक्ट्रॉन इज सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल negative charge, है ना। तो एक ऐसा चार्ज पार्टिकल जो कि नेगेटिवली चार्ज होता है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, इसलिए मैंने देखो मैंने आपको बोला ना सिंबल क्या होता है चार्ज का, क्यू होता है। तो क्यू ऑफ ई मतलब चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, minus one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. इसी को कई बार वन ई भी बोला जाता है। वन ई मतलब चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, जिसका वैल्यू होता है one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb, है ना, और इसमें माइनस साइन लगा होता है। अब यहाँ पे समझना इंपॉर्टेंट है कि ये जो है electron, this is the smallest possible negative charge in the entire universe, इससे छोटा चार्ज हो नहीं सकता। तो अगर मान लो मैं आपके पास आता हूँ और मैं आपको बोलता हूँ, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, अगर मैं बोलता हूँ कि मैं किसी शॉप पे गया और मैंने मांगा एक किलो शक्कर चाहिए, तो उसने क्या, वो क्या करेगा, जो भी वेइंग मशीन है उसके ऊपर कोई कंटेनर रखेगा या पेपर रखेगा, जो भी कुछ है, और उसके ऊपर लेके शक्कर डालना चालू करेगा, है ना। तो वन के जी शुगर की अगर मैं बात करूँ तो वन के जी शुगर में it will be a good quality, sorry, एक अच्छी खासी क्वांटिटी आ जाएगी, और उस क्वांटिटी के अंदर छोटे छोटे क्रिस्टल्स होंगे। ये जो वन के जी की पूरी शुगर बनी है वो किसकी वजह से बनी है? एक एक छोटे छोटे शुगर क्रिस्टल्स की वजह से। क्या शुगर क्रिस्टल को और छोटा किया जा सकता है? अब आप बोलोगे कि हाँ सर पीस दो, ये कर दो, वो कर दो, ठीक है, I am not talking about that, but I am saying कि सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल यूनिट क्या है उसमें, जो सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल यूनिट है that is one sugar crystal, है ना। उसी तरीके से अगर किसी भी बॉडी के ऊपर चार्ज है तो उसमें जो नेगेटिव चार्ज का सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल यूनिट है वो इलेक्ट्रॉन है, है ना। एक और एग्जांपल अगर बताना चाहूँ तो जैसे घर होता है, घर है अगर बिल्डिंग है, अगर मैं आपको पूछूँ कि बताओ बिल्डिंग कैसे बनी है, घर कैसे बना है, आप बोलोगे रूम्स से, मैं बोलूँगा रूम्स कैसे बने हैं, आप बोलोगे वॉल्स से, मैं बोलूँगा वॉल्स कैसे बनी है, आप बोलोगे ब्रिक्स से, है ना। तो सबसे स्मॉलेस्ट बिल्डिंग यूनिट क्या हुआ, ब्रिक हुआ, है ना। ब्रिक किससे बनी, तो वो भी छोटे छोटे पार्टिकल से बनी है, है ना, जिनको फिर फर्दर और उनको छोटा नहीं किया जा सकता, फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता, है ना। ह्यूमन बॉडी का भी सेम टू सेम केस है कि अगर ह्यूमन बॉडी में आपको पूछो किससे बनी है तो आप बोलोगे ऑर्गन से बनी है, फिर मैं बोलूँगा ऑर्गन्स किससे बने, आप बोलोगे टिश्यूज़ से बने, फिर मैं पूछूँगा टिश्यूज़ किससे बने, आप बोलोगे सेल्स से बने। तो सेल्स जो है that those are the smallest possible units, है ना, स्मॉलेस्ट पॉसिबल कंप्लीट यूनिट्स, जिसकी वजह से पूरी बॉडी बनी है। सिमिलरली जो भी किसी भी बॉडी के ऊपर टोटल नेगेटिव चार्ज होगा तो उसमें जो सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल नेगेटिव चार्ज है that is one electron के ऊपर वाला charge, which is minus one point six into ten raised power minus nineteen coulomb. Clear है? क्लियर है? यहाँ तक बात सबको समझ में आई? इसमें किसी को कोई शक है? ये जो क्वांटिटी है minus one point six into ten raised power minus nineteen coulomb, ये जो अमाउंट है, अमाउंट ऑफ चार्ज है, इसी को हम वन ई बोलते हैं ना, तो ये याद रखना, ठीक है। क्लियर?
आगे चलें। अच्छा, अब इसी इलेक्ट्रॉन के ऊपर मास कितना होगा, तो मास ऑफ एन इलेक्ट्रॉन अगर आप देखो तो इसकी वैल्यू होती है nine point one into ten raised power minus thirty one K G. Again one of the value which you need to remember, आपको याद होना चाहिए। कभी भी अगर मैं आपसे नींद में भी उठा के पूछ लूँ आपको कि मुझे बताओ मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, तो आपके ज़बान से पहला शब्द निकलना चाहिए nine point one into ten raised power minus thirty one K G. मेरी बात समझ में है ना? तो ये, ये सब जो वैल्यूज़ है जो भी अभी हम देखने वाले हैं तीनों पार्टिकल्स के लिए, तीनों फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल्स के लिए, सारी वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि बहुत जगह यूज़ पड़ेगा। क्वेश्चंस में कई बार ये वैल्यू गिवन होती है, कई बार ये वैल्यू नहीं गिवन होती है। तो अगर नहीं गिवन रही तो आपको ये वैल्यूज़ पता होनी चाहिए, सो that आप क्वेश्चन को में आगे बढ़ सको। भले आपको पता है कि हाँ ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है, लेकिन अगर आपको वैल्यू क्या डालनी है वही नहीं पता तो आप अटक जाओगे, सही है। तो इसलिए सारी बेसिक वैल्यूज़ याद कर लेना। Now one thing to look over here is ten raised power minus thirty one K G है। माइनस थर्टी वन के जी मतलब नाइन पॉइंट वन डिवाइडेड बाय वन और कितने ज़ीरो डालने हैं आपको, थर्टी वन ज़ीरोज़ डालने हैं। मतलब इतना छोटा मास है एक इलेक्ट्रॉन का। मतलब इमेजिन करने का देखो, अब हम क्या होता है बहुत बार जब भी हम नॉर्मली पढ़ रहे होते हैं ट्वेल्थ फिजिक्स जब चालू करते हैं, हम ये सारी वैल्यूज याद कर लेते हैं, हाँ ठीक है nine point one into ten raised power minus thirty one K G, लेकिन हम उसको इमेजिन नहीं करते, हम उसको विजुअलाइज नहीं करते, हम उसको फील नहीं करने का ट्राई करते। इसको फील करके देखो कि ये कितनी छोटी क्वांटिटी है। It is nine point one into ten raised power minus thirty one K G, मतलब नाइन पॉइंट वन को आपको one zero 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 ऐसे थर्टी वन जीरोज लगा के जितनी क्वांटिटी बनेगी that will be mass of one electron, है ना। तो ये काफ़ी छोटी वैल्यू होती है, ठीक है। इसलिए आप देखोगे कई बार जब हम आ, कभी भी क्वेश्चंस में कैलकुलेशन के टाइम पे अगर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के सामने कोई और मास है तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इतना छोटा होता है कि हम उसको निगलेक्ट कर देते हैं, हम उसको इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि इसकी वैल्यू बहुत कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस लाती भी नहीं है, है ना। अब अगर क्वेश्चन ही इलेक्ट्रॉन के ऊपर है तो आप डेफिनेटली नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन अगर उसके कंपैरिजन में और भी कोई दूसरे पार्टिकल्स है जिनका सिग्निफिकेंट मास है तो उनके कंपैरिजन में मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को आप नेग्लिजिबल कंसिडर करके छोड़ सकते हैं या इग्नोर कर सकते हैं, सही है। कब, कहाँ, कैसे, कब इग्नोर करना है, ऑल ऑफ दोज थिंग्स हम जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी, सही। ओके, आगे बात करेंगे तो जो हमारा सेकंड फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल होता है that is proton. तो ये जो मेरा इलेक्ट्रॉन है this is a negatively charged particle, सही है। अगर मैं प्रोटॉन की बात करूँ तो this is a positively charged particle. इसके ऊपर चार्ज कितना होता है, तो चार्ज ऑन प्रोटॉन is, देखो वैल्यू जो थी यहाँ पर सेम टू सेम वैल्यू है, द ओनली डिफरेंस is जो मेरा negative साइन था वो positive बन चुका है। मतलब proton equal and opposite charge वाला positive पार्टिकल है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर जितना भी चार्ज था exactly same to same charge वाला जो positive एलिमेंट है या जो positive चार्ज पार्टिकल है उसको मैं प्रोटॉन बोलता हूँ। क्लियर है?
ठीक है। Sir, in this chapter I have seen some advance integration which were not practical to solve. हाँ, कहीं कहीं पे ऐसा होगा, मतलब नॉट प्रैक्टिकल टू सॉल्व तो नहीं होगा, मतलब पॉसिबल होता है सॉल्व करना, लेकिन कई बार क्या होता है कि आप उतने डेप्थ में मैथ्स में जितने डेप्थ में आप इंटीग्रेशन पढ़ोगे उतने डेप्थ में आप Physics में आपको ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप क्या करते हो फिर उस केस में, उस केस में फिर आप या तो इस टाइप के इंटीग्रेशन का फाइनल आंसर ये आता है, मतलब डायरेक्ट फार्मूला के फॉर्म में याद रख लेते हो और सीधा वो अप्लाई कर देते हो यूजुअली डेरिवेशंस के टाइम पे, या फिर ऐसे सिचुएशंस जनरली आती ही नहीं है, है ना। अब कई बार होगा डिफ़िकल्ट ग्राफ, ग्राफ वगैरह भी बहुत अच्छे से सॉल्व हो जाएंगे, है ना। तो अभी हम जितनी भी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर बाय चैप्टर सारी चीज़ें, I would suggest कि आप बेसिक्स से लेक्चर नंबर वन से सारी चीज़ें देखते जाना, कुछ भी मिस आउट मत करना। एंड I can guarantee कि जब हम ग्राफ्स डिस्कस करेंगे तो हर एक चीज़ जब मैं आपको पूछूंगा तो you will be able to answer कि हाँ यहाँ से सर नीचे जाना चाहिए ग्राफ, यहाँ से ऊपर जाना चाहिए, ऑल ऑफ those things, ठीक है। तो इसलिए अगर अभी तक आपने कुछ देख लिया और नहीं समझ में आया तो चिंता नहीं करना है। अभी से हो सकता है कि आपने स्टार्टिंग का कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट मिस कर दिया हो, या हो सकता है आपने सीधा डायरेक्टली ग्राफ देख लिया और उसको खुद से समझने का ट्राई किया हो, एनीथिंग कुड बी पॉसिबल। अभी तक नहीं समझ में आया कोई चिंता की बात नहीं, अभी से हम बेसिक से जब पढ़ते जा रहे हैं तो आप बेसिक से सारी चीज़ें देखते चले जाओ, डेफिनेटली आपसे भी ग्राफ्स बनेंगे, ठीक है। क्लियर है? ओके। तो मैं प्रोटॉन की बात कर रहा था, तो जैसे इलेक्ट्रॉन के ऊपर वन ई का negative चार्ज होता है, वैसे ही प्रोटॉन के ऊपर भी वन ई का ही चार्ज होता है, लेकिन ये positive होता है, है ना। तो ये वन ई का जो चार्ज है ये negative होता है, इसी को अगर मैं माइनस कर दूँ तो ये चार्ज ऑन वन प्रोटॉन होगा, सही है, क्लियर। तो this is how much, one point six into ten raised power minus nineteen coulomb, but positive. और अगर मास ऑफ प्रोटॉन की बात करूँ तो यहाँ पे देखो मास ऑफ प्रोटॉन, इसकी भी वैल्यू आपको याद रहनी चाहिए, it is one point six seven into ten raised power minus twenty seven K G. Again a very small quantity, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे आपको देखना है वो ये कि this is in the range of ten raised power minus twenty seven K G और आपका इलेक्ट्रॉन था ten raised to power minus thirty one K G. अगर आप दोनों को कंपेयर करना चाहो, दोनों को कंपेयर करना चाहो तो आपको समझ में आएगा कि देखो मैं यहाँ पे लिखूँ क्या, mass of proton is equals to कितने टाइम्स होगा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के, है ना। ट्राई करते हैं कैलकुलेट करने का। तो mass on mass of proton कितना है, one point six seven into ten raised power minus twenty seven. और अगर मैं इसको देखूँ एन टाइम्स कि कितने टाइम्स है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है nine point one into ten raise to power minus thirty one K G, सही है। तो अगर मैं एन की वैल्यू दिखाऊँ आपको तो ये कितना आएगा, one point six seven divided by nine point one into ten का पावर देखो minus twenty seven plus thirty one, मतलब ये टेन का पावर फोर आएगा, है ना। अब इसको अगर आप डिवाइड भी करना चाहो तो वन पॉइंट सिक्स सेवन को आप, या फिर मैं इसको एक काम करता हूँ sixteen point seven by nine point one कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा कितना, टेन रेज टू पावर थ्री। अब ये जो है this will be one point something something, है ना, टू के लगभग, into ten raise to power three. तो आपको दिख रहा है कि ये ten raise to power थ्री टाइम्स है। मतलब मास ऑफ प्रोटॉन जो है वो एक हज़ार गुना ज़्यादा है कंपेयर टू कंपेयर टू जो मास ऑफ प्रोटॉन है, है ना, सॉरी मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है। और इसीलिए अगर आप प्रोटॉन के सामने भी इलेक्ट्रॉन को देखोगे तो आप उसके मास को नेग्लेक्ट कर सकते हो। मेरी बात समझ में आई, है ना। तो the intent behind telling you this is कि यहाँ पे भी अगेन आप इनको जस्ट एज अ वैल्यूज़ याद कर लोगे, लेकिन अगर आप इनको इन वैल्यूज़ को भी विजुअलाइज करने का ट्राई करो या इमेजिन करने का ट्राई करो तो आपको ये समझ में आएगा कि इन दोनों के मासेस में भी कितना डिफरेंस है। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो ten raised power minus thirty one K G के रेंज में है और मास ऑफ प्रोटॉन जो है वो ten raised power minus twenty seven के रेंज में है ना। तो इनमें आपको ten raised power four का सीधा सीधा डिफरेंस दिख रहा है, zero point one into ten raised power four बोल सकते हो या one point something into ten raised power three बोल सकते हो। तो it is like thousand times more as compare to mass of electron. और इसलिए कहीं पे भी अगर आपको मान लेते हैं एडिशन दिख रहा है mass of proton plus mass of electron, तो आप सिर्फ मास ऑफ प्रोटॉन बोल के ख़त्म कर सकते हो, क्योंकि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो उससे एक हज़ार गुना छोटा है वो वहाँ पे ऐड करके आप एनीवेज वैल्यू में कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं लेने लेके आने वाले। सही है, क्लियर है। तो मैंने आपको इलेक्ट्रॉन के बारे में बता दिया, मैंने आपको प्रोटॉन के बारे में बता दिया। एक और तीसरे, एक और तीसरा फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल होता है जिसको हम न्यूट्रॉन बोलते हैं। अब न्यूट्रॉन क्या होता है इसके बारे में भी आपने ऑलरेडी केमिस्ट्री में पढ़ रखा होगा, इधर ऑलरेडी इलेवेंथ के स्टार्टिंग में, या फिर आप नाइन टेंथ में भी ऑलरेडी पढ़ के आए हुए होंगे कि न्यूट्रॉन जो है इसके ऊपर चार्ज होता है ज़ीरो कूलम। तो न्यूट्रॉन is, उसका नाम ही है न्यूट्रॉन, तो it is neutral in nature, कोई भी उसके ऊपर चार्ज नहीं होता, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, लेकिन मास ज़रूर होता है। और यहाँ पे अगर आप देखो तो ये मास ऑफ प्रोटॉन और मास ऑफ न्यूट्रॉन आपको दोनों सेम दिखेंगे, है ना। तो ये देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि मास ऑफ प्रोटॉन जो है वो मास ऑफ न्यूट्रॉन के बराबर होता है, एग्जैक्टली द सेम. और उसी तरीके से जो आपका चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन होता है that is minus of charge on proton, है ना। तो ये रिलेशंस आपको याद रखने हैं, ये रिलेशंस आपको पता होनी चाहिए कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे सेम चार्ज होता है बट ऑपोजिट नेचर होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में मास दोनों का सेम होता है और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों इलेक्ट्रॉन के कंपैरिजन में काफ़ी भारी है, है ना, हज़ार गुना ज़्यादा भारी है, और इसलिए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के सामने इलेक्ट्रॉन के वेट को आप नेग्लेक्ट कर सकते हो क्योंकि उसका वेट या उसका मास काफ़ी छोटा है। ठीक है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आपको पता ही होगी कि अगर आपका एटम है तो एटम के अंदर सेंटर में एक न्यूक्लियस होता है, उसके अराउंड इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूम रहे होते हैं, जो न्यूक्लियस होता है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो अगर मैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम के टर्म्स में बात करूँ तो मेरे पास जो भी कोई एटम होता है उसके सेंटर में एक न्यूक्लियस होता है, है ना, इस तरीके से यहाँ पे एक न्यूक्लियस होगा। ये nucleus will be made up of protons and neutrons और इसके अराउंड गोल गोल जो शेल्स है उनमें इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होंगे, है ना। तो ऐसा हमारा नॉर्मल एटम का स्ट्रक्चर होता है। हालांकि उसके बारे में अभी हमको डिस्कस नहीं करना, that is not important, लेकिन मैं, मैंने, मैंने मैं आपको बता दिया कि ये जो तीन चार्ज पार्टिकल्स है ये एग्जिस्ट कैसे करते हैं। तो किसी भी मैटर का जो सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल पार्टिकल होता है, स्मॉलेस्ट पॉसिबल इंडिविजुअल पार्टिकल होता है, that is atom.
और उस एटम के अंदर जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं वो होते हैं ये तीन, इलेक्ट्रॉन जो कि गोल गोल घूम रहा होता है न्यूक्लियस के, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन जो दोनों मिलके न्यूक्लियस फॉर्म करते हैं फॉर that atom. मेरी बात समझ में क्लियर है? यस सर, नो सर? यहाँ तक बात समझ में आ गई है, हम आगे बढ़ सकते हैं। ओके, अब एक छोटी सी बात देखो, स्टार्ट किया है अभी हमने जब जस्ट ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पहले चैप्टर के पहले लेक्चर पे हैं, तो चीज़ें आपको थोड़ी सी स्लो लगेगी। हो सकता है कि आपको रिपीटेटिव भी लगे चीज़ें कि सर हो गया, समझ में आ गया, इतना छोटी छोटी चीज़ों को इतना मत एक्सटेंड करो। लेकिन हम अभी बहुत इनिशियल स्टेज में, इसलिए डेलिबरेटली कॉन्शियसली चाहते हुए मैं खुद से ही स्पेस को थोड़ा सा स्लो रख रहा हूँ ताकि ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में सेटल इन हो जाए सही से, है ना। Because ये सारी चीज़ें जब सेटल इन हो जाएगी, जब सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, तब हम धीरे धीरे स्पीड पिकअप करेंगे और आगे के टॉपिक्स को समझना आपके लिए ऑलरेडी आसान हो जाएगा, क्योंकि आपका बेस जो है, जो आपका फाउंडेशन है, वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। हाउएवर अगर आपको थोड़ा बहुत भी ये इनिशियली स्लो लग रहा होगा तो प्लीज़ बेयर विद that, है ना। धीरे धीरे हम स्पीड पिकअप करेंगे, ठीक है। Okay cool, let's talk about interaction between charges. अब हमने देख लिया कि चार्ज यूजुअली दो प्रकार के होंगे, एक positive एक negative. न्यूट्रॉन तो एक fundamental charged particle है, लेकिन उसके ऊपर कोई चार्ज है नहीं, तो चार्ज के टाइप तो दो ही होते हैं, positive होता है या negative होता है। ये positive और negative charges के बीच में आपस में इंटरेक्शन कैसा होता है, ये दोनों, ये charged particles का आपस में एक दूसरे के साथ कैसा बिहेवियर है, ये समझ लेते हैं। तो लाइक charges जो है हमेशा वो रिपेल करेंगे एक दूसरे को और अनलाइक charges जो है वो अट्रैक्ट करेंगे, है ना। तो this is the nature of rule, है ना, sorry this is the rule of nature, उल्टा बोल दिया मैंने, this is the rule of nature. Nature का ही रूल है कि हमेशा जो अनलाइक चीज़ें हैं, है ना, जो अपोजिट चीज़ें हैं, नॉर्थ पोल साउथ पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, positive charge negative charge एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, गर्ल बॉय एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, है ना। तो इस तरीके से ये तो एक नेचर का ही रूल है कि जितनी भी चीज़ें अनलाइक होगी, जो एक दूसरे से ऑपोजिट होगी, वो अट्रैक्ट हो रही होगी, है ना। और साथ ही साथ जो लाइक चीज़ें हैं, मतलब जो एक जैसी चीज़ें हैं, वो रिपेल हो रही होगी, है ना। तो नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल पास लाओगे, एक दूसरे को धक्का देंगे, positive charge positive charge पास लाओगे, एक दूसरे को धक्का देंगे, negative charge negative charge पास लाओगे, धक्का देंगे, है ना। एक लड़की दूसरे लड़की के पास लाओगे, वापस से रिपेल होगा, झगड़े होंगे दोनों के बीच में, है ना, जो कि होता रहता है हर बार। तो लड़कों के लिए भी होता है क्या? होता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता, बट स्टिल मतलब आ, हम दोस्ती यारी के टर्म्स में नहीं बात करें, हम अलग सेंस में बात करें जहाँ पे हम बोल रहे हैं कि लाइक charges जो है वो रिपेल करते हैं ना। एक्सेप्शंस हर जगह देखने मिलेंगे आपको, चाहे वो नेचर के कोई भी एलिमेंट्स हो, चाहे वो ह्यूमंस हो, वहाँ पे भी आपको एक्सेप्शंस मिल जाएंगे जहाँ पे लाइक चीज़ें भी कभी-कभी अट्रैक्ट करती है और अनलाइक चीज़ें भी एक दूसरे को कभी-कभी रिपेल करती है, but those are exceptions, so let's not talk about it for now. अभी हम बात करेंगे सिर्फ इन चीज़ों के बारे में कि नेचर में इन जनरल जो रूल चल रहा है उसके हिसाब से हर अनलाइक चीज़ें जो है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगी और हर लाइक चीज़ें एक दूसरे को रिपेल करेगी, है ना। और वही चीज़ आपको चार्जेस में भी देखने मिलेगा। दो positive पास आएंगे तो धक्का देंगे एक दूसरे को, एक दूसरे से दूर भागने का ट्राई करेंगे। दो negative के साथ भी सेम कहानी होगी, एक दूसरे से दूर भागने का ट्राई करेंगे। लेकिन अगर एक positive और एक negative को साथ में लाया जाए तो दोनों एक दूसरे की तरफ खींचे चले जाएंगे, उनके ऊपर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो एक्ट करना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है जी, क्लियर है? मेरी बात समझ में आ गई? किसी को कोई शक, क्वेरी, डाउट नहीं? नहीं है, आगे चलें। ओके, तो इंटरेक्शन बिटवीन चार्जेस समझ में आ गया। अब चार्ज और मास के बीच में क्या रिलेशन है, क्या सिमिलैरिटीज़ है, क्या डिफरेंसेस है, इनको समझने का ट्राई करते हैं। चार्ज एंड मास, मैंने आपको पहले बताया कि charge is also an intrinsic property, mass is also an intrinsic property. बहुत बार लोगों को कन्फ्यूजन होता है या इस चीज़ को विजुअलाइज करने में डिफिकल्ट लगता है। जैसा कि मैंने आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड के ग्रेविटेशन के टाइम पे आपको बताया था कि अगर आपने ग्रेविटेशन अच्छे से कर लिया तो आपका जो ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर होगा electrostatics वाला, वहाँ पर आपको बहुत हेल्प मिलेगी, है ना। तो वहाँ पे भी मैंने आपको बोला था कि जब हम लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ रहे थे, मैंने बोला था सेम टू सेम लॉ में अगर आप मासेस को रिप्लेस कर दोगे चार्जेस से तो आपका Coulomb's Law बन जाएगा, है ना। और वो सेम चीज़ होने वाली है। Coulomb's Law हम नेक्स्ट लेक्चर में, जो हमारा कल का लेक्चर होगा उसमें हम उसको डिस्कस करेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि जैसा हमने बोला ना कि चार्ज और मास को अगर आप चेंज कर दो तो कॉन्सेप्ट्स लगभग लगभग सेम से रह जाते हैं for most of the things, है ना। चार्जेस के टर्म्स में चार्ज से रिलेटेड कॉन्सेप्ट जो है उसमें अगर आप मास से मास का रिप्लेसमेंट कर दो तो कुछ मास से रिलेटेड कॉन्सेप्ट बन जाते हैं, है ना। जैसे electrostatic force and gravitational force exactly the same, अगर मास के साथ कर रहे हो तो ग्रेविटेशनल फोर्स, अगर आप चार्जेस के साथ कर रहे हो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है। हेलो आर्म किट वाला, ओहो आर्म किट वाला, हेलो आर्म किट वाला, how are you doing good? ठीक है, तो मेरी बात समझ में आ गई, मेरी बात समझ में आ गई, है ना। तो हम चार्ज और मास इन दोनों के बीच में क्या सिमिलैरिटीज़ है, क्या डिफरेंसेस है, इसको स्टडी करने का ट्राई करते हैं। सबसे पहली चीज़ कि charge always comes with mass. Charge जब कभी आएगा तो हमेशा मास लेकर आएगा। कैसे मास लेकर आएगा सर? क्योंकि बड़ी सिंपल सी बात है, मैंने बोला फिर से फिर से बॉटल का एग्जाम्पल ले लेते हैं, है ना। मेरे पास एक बॉटल है, मैंने बोला इस बॉटल के ऊपर फाइव कूलम चार्ज है। कितना चार्ज है? फाइव कूलम चार्ज है। इस बॉटल के ऊपर अगर फाइव कूलम चार्ज है, कहाँ से आया होगा?
कहाँ से आया होगा सर? ऑफ कोर्स अगर positive चार्ज है फाइव कूलम का आप बोल रहे हो तो पाँच, हाँ तो पाँच कूलम बनते तक इस पर प्रोटॉन्स आए होंगे, है ना, या प्रोटॉन्स नहीं आए होंगे तो पाँच कूलम आते तक इलेक्ट्रॉन्स गए होंगे, है ना, जिस भी टर्म्स में आप बोलना चाहो। वैसे तो इलेक्ट्रॉन्स का ही हमेशा ट्रांसफर होता है। अगर इस पर positive चार्ज है मतलब इस पर फाइव कूलम के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से निकल कर जा चुके हैं और इसीलिए this is deficit of five electrons and इसीलिए जो है पहले इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था, अब इसके ऊपर फाइव कूलम का positive चार्ज आ गया, है ना। But whatever whatever that is, फिलहाल हम सिर्फ चार्ज के टर्म्स में बात करेंगे because मैं चार्ज और मास का रिलेशन बताना चाहता हूँ। मैं अगर आपको बोल रहा हूँ कि इसके ऊपर पाँच कूलम का चार्ज है, मतलब इसके ऊपर पाँच कूलम चार्ज बनते तक प्रोटॉन्स आए हुए हैं, है ना, जो एडिशनली प्रेजेंट है इस बॉडी के ऊपर। अब अगर पाँच कूलम चार्ज के प्रोटॉन्स इसके ऊपर मौजूद है तो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही तो मासेस देखे, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन देखा, मास ऑफ प्रोटॉन देखा, मास ऑफ न्यूट्रॉन देखा, तो इन तीनों के पास मासेस होते हैं। तो अगर पाँच कूलम चार्ज के पाँच कूलम चार्ज के अगर इसके ऊपर प्रोटॉन्स आए हुए हैं तो वो अपना मास भी तो लेकर आए होंगे, जितने भी नंबर ऑफ पार्टिकल्स होते होंगे वो अपना मास भी तो लेके आए होंगे। और इसीलिए मैंने बोला कि charge always comes with mass. जब कभी कोई भी चार्ज आएगा तो चार्ज आएगा तो अपने साथ मास लेकर आएगा, because every fundamental charge particle has got mass, है ना। तो कोई भी अगर चार्ज आएगा किसी भी बॉडी के ऊपर अगर आएगा तो वो चार्ज अपने साथ एक मास कैरी करके लेकर आएगा। However vice versa is not true, this is very important कि वाइसे वर्सा जो है ना ये ट्रू नहीं होता। मतलब मतलब क्या सर? मतलब ये कि चार्ज अगर है तो मास होगा ही होगा, लेकिन अगर मास है इसका मतलब चार्ज होगा इसकी गारंटी नहीं है। ऐसे कैसे गारंटी नहीं है सर? सिंपल सी बात है, फिर से बॉटल उठा लेता हूँ। आप बोलोगे सर ये बॉटल के साथ आप बड़ा अन्याय करते हो, बार बार हर चीज़ के लिए उठा लेते हो। हाँ, तो देखो अगर मैं बोलता हूँ अभी तक इसके ऊपर चार्ज था, अगर मैं बोलता हूँ ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, क्या इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगी अभी? हाँ ऑफ कोर्स, है ना। मैं अगर इसको पकड़ रहा हूँ, मुझे अगर करंट नहीं लग रहा है, मतलब ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, इसका क्या मतलब हुआ? क्या इसके ये मतलब हुआ कि उसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है? अगर आपने हाँ बोला है तो आपका जवाब गलत है। इसके ऊपर चार्ज है लेकिन वो बैलेंस आउट कर रहे हैं, जितना positive चार्ज है उतना ही negative चार्ज है और इसलिए इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, है ना। तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं हुआ कि इसके ऊपर चार्ज है ही नहीं, इसके ऊपर चार्ज होंगे लेकिन जितने positive है उतने ही negative है और इसलिए इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, इसलिए मुझे कोई भी इससे करंट, झटका, शॉर्क, शॉक, स्पार्क कुछ भी नहीं लग रहा, सही है। पर क्या इसके ऊपर अगर कोई नेट चार्ज नहीं है तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि इसके पास मास भी नहीं है? ये तो सर बहुत ही फालतू बात कर दी आपने, है ना। ऐसा कैसे होगा? कोई भी चीज़ है तो इसके ऊपर मास तो होगा, ये बॉटल है, इसका कुछ वज़न है, है ना, मैं उठा रहा हूँ तो मैं फील कर पा रहा हूँ कि इसके पास मास तो है। तो anything anything in the world जो भी मैटर है, है ना, जो भी मैटर है उसके पास मास तो रह गई, लेकिन उसके ऊपर नेट चार्ज होगा नहीं होगा इसकी गारंटी नहीं है, है ना। उसके ऊपर नेट चार्ज हो भी सकता है, उसके ऊपर नेट चार्ज नहीं भी हो सकता है। आपके अराउंड जितनी चीज़ें दिख रही है, आप किसी भी चीज़ को हाथ लगाओ, अगर आपको करंट नहीं लग रहा है, अगर आपको चार्ज फील नहीं हो रहा है, मतलब उसके ऊपर सिग्निफिकेंट हो सकता है कहीं एकदम माइन्यूट सा चार्ज हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द चीज़ें जो हमारे आसपास है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि उनके पास मास ही नहीं है, है ना। तो इसीलिए मैंने बोला कि अगर किसी भी बॉडी पे चार्ज आएगा तो वो अपने साथ मास लेकर आएगा, लेकिन अगर कहीं पर भी मास है इसका मतलब ये ज़रूर नहीं, ज़रूरी नहीं है कि वो अपने साथ चार्ज लेकर आया ही हो, है ना। There are lot of electrically neutral bodies available in the world जिनके पास मास है डेफिनेटली, लेकिन चार्ज नहीं है। लेकिन कोई भी ऐसा आपको बॉडी नहीं मिलेगा जिसके ऊपर कुछ चार्ज है लेकिन उसका कोई मास ही नहीं है, है ना। अगर आप मासलेस बॉडी भी उठा के लेके आते हो और अगर आप उसके ऊपर चार्ज ला रहे हो तो चार्ज लाना मतलब ही फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल्स लेकर आना, और फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल्स लेकर आना मतलब साथ ही साथ उसका मास लेकर ही आना, है ना, क्योंकि वो मास आ ही जाएगा इवेंचुअली, ठीक है। तो चार्ज एंड मास में ये एक मेजर डिफरेंस है जो आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि चार्ज कहीं पर भी है इसका मतलब मास है ही है, मास कहीं पे भी है इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि इसके ऊपर चार्ज है ही है, ठीक है। सर अगर हम कुछ उठाते हैं तो नॉर्मल रिएक्शन लगता है क्या, वही इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है? नहीं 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 नहीं, electrostatic force is much different, very different, है ना। अ, अगर आप नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की बात करो तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स तो काइंड ऑफ एक हमारा क्या बोल सकते हैं हम, नॉर्मल एक मैकेनिकल फोर्स है, है ना। अगर ये बॉटल है, सॉरी यार मैं बार बार बॉटल उठा रहा हूँ but it is what it is. ये मेरा हाथ है, मैंने इस पर बॉटल रखी, बॉटल रखी तो बॉटल पे, बॉटल का खुद का एक वेट है, तो उतना फोर्स बॉटल ने नीचे लगाना चालू किया, पर मेरे हाथ में बोला कि ऐसे कैसे, मैं अपने अंदर से पास थोड़ी होने दूंगा तुमको, है ना। तो जितना फोर्स तुम मुझ पे लगा रहे हो मैं अपना उतना ही फोर्स तुम्हारे ऊपर लगाता हूँ। तो जितना इसका वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा था उतना ही नॉर्मल रिएक्शन मेरे हाथ ने इस बॉटल को दिया। तो normal reaction is something very different. Normal reaction का सीधा सीधा मतलब ये है कि एक मैकेनिकल फोर्स है जो किसी भी सरफेस पे कोई बॉडी अगर टच है तो उसके ऊपर एक्ट करने लग जाता है, सही है। तो normal reaction is totally different. Electrostatic force की जब मैं बात कर रहा हूँ तो electrostatic force is only because of the presence of charges. तो जब कभी आपके पास चार्ज पार्टिकल्स मौजूद होंगे तो उन चार्ज पार्टिकल्स के वजह से ही किसी बॉडी के ऊपर, अ, चार्ज आएगा और उसी की वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस आएंगे, सही। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस को हम और डिटेल में समझेंगे हमारे कल वाले नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पे हम Coulomb's Law के बारे में बात करेंगे। Coulomb's Law में हम देखेंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आता किसकी वजह से है, क्यों आता है, कब आता है, कितने वैल्यू के साथ आता है, ऑल ऑफ दोज थिंग्स, है ना। लेकिन ये चीज़ याद रख लेना, ये, ये चीज़ समझ लेना है कि electrostatic force comes only because of, uh, charge particles, है ना। जैसे अभी अगर मैं आपसे बात करूँ, मैं यहाँ पे बैठा हूँ चुपचाप और मेरे घर में, पूरे घर में मेरे पास कोई मैग्नेट ही नहीं है, तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि अभी मैं मैग्नेटिक फोर्स मेरे ऊपर एक्ट कर रहा है, या मैं चेयर पे बैठा हूँ तो मेरे ऊपर मैग्नेटिक फोर्स एक्ट कर रहा है, या कोई भी चीज़ नहीं कर रहा है ना। मैग्नेटिक फोर्स के लिए मैग्नेट का या नॉर्थ पोल और साउथ पोल का आना ज़रूरी है। उसी तरीके से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के लिए positive charge या negative charge का आना ज़रूरी है। मेरी बात समझे? तो अगर नो चार्ज तो नो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, अगर नो मैग्नेट तो नो मैग्नेटिक फोर्स, सही है, सही है। तो उसी तरीके से तो आप नॉर्मल रिएक्शन को नहीं बोलोगे, normal reaction is normally a mechanical force, है ना, जो इन जनरल आएगा जस्ट because किसी बॉडी के ऊपर मास है, उसका वेट एक्ट कर रहा है, कोई वो सरफेस से टिका हुआ है, सरफेस को अगर टच की कोई भी बॉडी तो सरफेस उसके ऊपर एक, अ, परपेंडिकुलर टू द सरफेस एक फोर्स लगाना स्टार्ट करती है, उसी को हम नॉर्मल रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो that doesn't depend upon whether the body is charged body और अनचार्ज्ड बॉडी, ठीक है, ओके। अब एक और, और दो पॉइंट्स है डिफरेंस के, वो उसको समझना। चार्ज जो है वो positive भी हो सकता है प्रोटॉन की वजह से, negative भी हो सकता है इलेक्ट्रॉन की वजह से। वहीं पर मास जो है हमेशा positive होता है। कभी आपने मास सुना है माइनस फिफ्टी के जी, माइनस फिफ्टी के जी मास? नहीं, नहीं होता, होता ही नहीं है, क्योंकि mass is a intrinsic property and that has to be positive. कितना अमाउंट ऑफ मैटर है किसी भी बॉडी के अंदर उसी को तो हम मास बोलते हैं। तो मास इज ऑलवेज positive. लेकिन अभी अभी हमने चार्जेस के बारे में देखा कि चार्ज positive भी हो सकता है, negative भी हो सकता है, प्रोटॉन की वजह से हो सकता है, इलेक्ट्रॉन की वजह से हो सकता है, ऑल ऑफ दोज थिंग्स। तो अगर चार्जेस है तो चार्जेस positive भी हो सकते हैं, negative भी हो सकते हैं, लेकिन मास हमेशा positive होता है। तो this is also one of the one point of difference between charge and mass. एक और लास्ट डिफरेंस ये है कि चार्ज जो है वो इंडिपेंडेंट होता है स्पीड के। मतलब सर, मतलब ये कि अगर मैंने एक कूलम का चार्ज उठाया और उसको मैंने बहुत ज़ोर से आपको फेंक के मारा, ठीक है, वन कूलम का मैंने चार्ज उठाया, उसको बहुत ज़ोर से मैंने आपको फेंक के मारा, तो जब मैंने मेरे हाथ से वो चार्ज निकला तब से वो आप तक पहुंचते तक वो किसी भी स्पीड में ट्रैवल किया हो, कहीं पर भी गया हो, वन कूलम का चार्ज वन कूलम का ही रहेगा, है ना। मतलब चार्ज जो है वो इंडिपेंडेंट होता है कितन, किस स्पीड से वो ट्रैवल कर रहा है। चार्ज इलेक्ट्रॉन एटम में जो इलेक्ट्रॉन होता है वो गोल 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 बहुत तेज़ घूम रहा होता है वो इलेक्ट्रॉन, है ना। वहीं पर इलेक्ट्रॉन कभी कभी किसी बॉडी के ऊपर, जैसे मैंने बोला, वो रेस्ट पे भी रह सकता है ना, उसके सरफेस के ऊपर बस मौजूद है, प्रेजेंट है। तो irrespective of with what speed the charge particle is moving, उसका जो मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तो इसीलिए मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज जो है वो स्पीड से इंडिपेंडेंट होता है। मतलब स्पीड ऑफ पार्टिकल की स्पीड से वो चार्ज पार्टिकल ट्रैवल कर रहा है उस पर बिल्कुल डिपेंड नहीं करेगा। वहीं पर जो मास होता है वो स्पीड डिपेंडेंट होता है। यहाँ पे देखो, जब भी मैं किसी मास की बात करूँगा तो ये वो एक्सप्रेशन होता है जिस एक्सप्रेशन को यूज़ करके आप मास ऑफ पार्टिकल कैलकुलेट कर सकते हो। क्या अर्थ हुआ सर इसका? इसका अर्थ ये हुआ कि मान लेते हैं अगर मेरे पास कोई बॉडी है, है ना, कोई भी एक बॉडी है, क्या लूँ, फिर से बॉटल लूँगा तो तुम लोग मुझे डांटोगे मारोगे, पेन ले लेता हूँ। मैं बोलता हूँ ये दस ग्राम का पेन है, है ना, एग्जाम्पल ले रहे हैं तो दस ग्राम का पेन है, दस ग्राम का पेन है, अभी मेरे हाथ में जब रखा हुआ था रेस्ट में है तो दस ग्राम का है, तो इसमें एम नॉट की वैल्यू, मतलब एम नॉट क्या है, रेस्ट मास ऑफ बॉडी, तो रेस्ट मास ऑफ बॉडी दस ग्राम हो गया। अब अगर इसी दस ग्राम के पेन को मैंने बहुत स्पीड से फेंका, बहुत स्पीड से फेंका, वी के स्पीड से फेंका, तो वी के स्पीड से फेंकने से क्या होगा, वी के स्पीड से फेंका मैंने तो जब वो ट्रैवल करते हुए जा रहा होगा तो देखना वी, ये जो फॉर्मूला दिख रहा है आपको इसमें देखो वी की वैल्यू जितनी ज़्यादा बड़ी होगी, है ना, वी की वैल्यू मतलब जितनी ज़्यादा स्पीड से मैं इसको फेंकूंगा, one minus V square by C square की वैल्यू उतनी छोटी होगी, और जितना छोटा डिनोमिनेटर होगा एम का वैल्यू उतना बढ़ जाएगा। मतलब मैं किसी भी बॉडी को जितने स्पीड से फेंकूंगा उसका मास ट्रैवल करते करते उतना ज़्यादा हो जाएगा।
अब आप बोलोगे सर ऐसा थोड़ी होता है, है ना। मैंने बॉल ली, मैंने क्रिकेट बॉल ली और बहुत तेज़ मैंने 140 के स्पीड से बॉलिंग की, तो बैट्समैन तक पहुँचते तक फुटबॉल थोड़ी बन जाती है, उसका मास थोड़ी बढ़ जाता है, है ना, या वो भारी थोड़ी हो जाती है बॉल, जो बॉल का वेट था उतना का उतना ही रहेगा। तो भैया आप ये जो 140 किलोमीटर पर आवर की बात करो ना, ये बहुत छोटी वैल्यू है compare to the value of C. C की वैल्यू पता है हमको three into six ten raised power six होता है, है ना। तो इतनी बड़ी वैल्यू के आगे, जो सी की वैल्यू इतनी बड़ी है, उसके आगे अगर आपका वी कुछ सिग्निफिकेंट वैल्यू है, मतलब कुछ सिग्निफिकेंट वैल्यू से आपने उसको फेंका है कि लाइट के स्पीड से आधे ही स्पीड में या लाइट की स्पीड से वन फोर्थ स्पीड में अगर आपने किसी बॉडी को फेंका है, तभी जाके आपको significant change in mass of body दिखेगा, है ना। क्योंकि under root of one minus V square upon C square में V square should be significant enough in front of C square, otherwise V square upon C square में सी स्क्वायर इतना बड़ा है कि वी स्क्वायर को आप उसके सामने जीरो कंसिडर कर सकते हो, वो पूरा रेशो ही नेग्लेक्ट हो जाएगा, तो under root of one one ही रहेगा और एम नॉट मेरा एम के बराबर आ जाएगा। मतलब अगर आप लाइट के स्पीड के कंपैरिजन में बहुत कम वेलोसिटी से कोई भी बॉडी फेंक रहे हो तो उसका जो रेस्ट मास था और उसका जो मास इन द मोशन था वो सेम रहेगा। लेकिन अगर आपने किसी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा स्पीड से फेंका, जो आप फिजिकली नहीं कर सकते डेफिनेटली, किसी मशीन वगैरह को यूज़ करके अगर आपने बहुत ही ज़ोर से फेंका जो लाइट के स्पीड के कंपैरिजन में कुछ सिग्निफिकेंस रखती है इस स्पीड से, तब जाकर आपका जो मास ऑफ बॉडी है वो इंक्रीज होने लग जाएगा compare to its rest mass, है ना। इस चीज़ का एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। मान लेते हैं अगर आपके पास कोई बॉडी थी, ये पेन ही मान लो दस ग्राम का पेन है, इसको अगर मैंने लाइट की स्पीड से आधे स्पीड से फेंका, फिजिकली फेंक सकता हूँ? ऑफकोर्स not. लाइट की स्पीड तुमको भी पता है बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा होती है, है ना। तो अब इतनी ज़्यादा जो लाइट की स्पीड है उसके आधे स्पीड से अगर मैं किसी पेन को फेंक पाया, दस ग्राम के पेन को फेंक पाया, तो क्या होगा? तो यहाँ पे देखो एम का वैल्यू जो है, एम का वैल्यू क्या हो जाएगा, एम नॉट मतलब जो भी रेस्ट मास है दस ग्राम, इसमें बाद में सब्सटीट्यूट कर देंगे, under root of one minus V का स्क्वायर, we का स्क्वायर क्या आएगा, सी स्क्वायर बाई फोर, और डिनोमिनेटर में क्या था, सी स्क्वायर था, है ना। तो ये देखो सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कैंसिल होगा, one minus one by four जो है वो थ्री बाई फोर हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा M naught divided by under root of three by two, है ना। तो two by root three times of rest mass हो जाएगा। तो मतलब मास ऑफ बॉडी जो है, mass of body one point root three जो है वन पॉइंट सेवन होता है, तो two upon one point seven will be greater than one, मतलब आपको यहाँ पे दिखेगा कि जो आपका एम है वो एम नॉट से बड़ा हो जाएगा। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ ये हुआ कि मास ऑफ पेन दस ग्राम से बढ़कर कुछ और वैल्यू हो जाएगा, कुछ और ज़्यादा वैल्यू हो जाएगा। अगर आप चाहो तो इसको कैलकुलेट करके देख लो कि दस ग्राम से बढ़कर ग्यारह ग्राम, बारह ग्राम, पंद्रह ग्राम का हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन आपने किस स्पीड से उसको फेंका हुआ है, है ना। तो अगर ये स्पीड, जैसे यहाँ पे मैंने आपको बोला, ये जो स्पीड ऑफ फेंकिंग द पेन था, <laughs> स्पीड ऑफ फेंकिंग द पेन था, ये मैंने आपको बोला कि लाइट की स्पीड से आधा है। लाइट की स्पीड के कंपैरिजन में कंपेरेबल होना ही बहुत बड़ी बात है, इतने ज़्यादा वैल्यू कभी हो ही नहीं सकती। अगर मतलब फिजिकली आप फेंकने पे तो कभी वो वैल्यू अचीव कर ही नहीं सकते। अगर आप किसी तरीके से इतने हाई स्पीड से फेंक भी पाए तब जाकर आपका जो मास है, मास ऑफ पेन, वो रेस्ट मास के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा आएगा, है ना। But whatever it is, भले ये वैल्यू छोटी आती हो बड़ी आती हो, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि मास जो है वो स्पीड डिपेंडेंट है, कि आप जितने स्पीड से बॉडी को फेंकोगे उतना उसका मास जो है वो बढ़ जाएगा या मास में चेंजेस आ जाएंगे। लेकिन चार्ज के साथ ऐसा नहीं होता है। चार्ज को आप कितने भी स्पीड से फेंको या उसको चुपचाप एक जगह पे रख दो, उसके ऊपर जितना चार्ज था उतना ही रहेगा और हमेशा उतने ही चार्ज पे वो पार्टिकल रहेगा जब तक वो किसी और के साथ अपना चार्ज एक्सचेंज नहीं कर लेता। मेरी बात समझ में आई? क्लियर है? यस सर, नो सर? आगे चलें क्या? ओके सर, यहाँ तक अगर बात समझ में आ गई तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ चार्जेस की बात करते हैं ना। दो मेजर प्रॉपर्टीज़ है जिनके बारे में हमको पढ़ना है। पहला conservation of charges. Conservation of charges का क्या मतलब है? कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का मतलब है कि charge can never be created nor be destroyed, है ना। अभी हम पढ़ रहे हैं क्या? प्रॉपर्टीज़ ऑफ चार्जेस। तो अभी हमने देख लिया कि चार्जेस होते क्या हैं, है ना। चार्जेस क्या होते हैं हमने देख लिया, उसके ऊपर, अ, फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल्स क्या होते हैं, उनके ऊपर हर एक चार्ज पार्टिकल, जो हर एक फंडामेंटल चार्ज पार्टिकल है उस पर कितना चार्ज होता है, कितना मास होता है, ये सारी चीज़ें हमने देख ली। अब हम इन चार्ज की प्रॉपर्टीज़ में घुस के देखना चाह रहे हैं। दो मेजर प्रॉपर्टीज़ है जिनको हम स्टडी करने वाले। पहला is conservation of charge. Conservation of charge मतलब चार्ज जो है, जिस चार्ज की हम बात कर रहे थे, जो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन है या जो चार्ज ऑन प्रोटॉन है या जो चार्ज ऑन न्यूट्रॉन है, ये जो चार्जेस है ये कभी क्रिएट नहीं किए जा सकते। It can never be created, साथ ही साथ it can not be destroyed, है ना। तो ना कभी क्रिएट किया जा सकता है ना कभी डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, बस एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। इसका क्या मतलब हुआ सर? बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल है, बड़ा सिंपल सा। आपका चार दोस्तों का ग्रुप है, ठीक है, आपका चार दोस्तों का ग्रुप है जो एक घर के अंदर बंद हो गया है, है ना, एक घर के अंदर बंद हो गया है। आपके पास कोई चीज़ का एक्सेस नहीं है, आपके पास फ़ोन नहीं है, आपके पास कोई बैंक अकाउंट नहीं है, आपके मतलब बैंक अकाउंट का एक्सेस नहीं है, आपके पास कोई एटीएम कार्ड नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। बस आप चार दोस्तों के पास मिलाकर सौ रुपये हैं, ठीक है, आप चार दोस्तों के पास मिलाकर सौ रुपये हैं फिजिकल करेंसी के टर्म्स में, और आप एक घर के अंदर बंद हो। मुझे बताओ, क्या आप नया पैसा प्रिंट करके बना सकते हो? नहीं बना सकते, है ना। You can not create money. क्या आप पैसा डिस्ट्रॉय कर सकते हो? डिस्ट्रॉय कैसे करोगे आप, है ना। मतलब आपके पास जितने पैसे हैं उतने तो रहेंगे, तो आप डिस्ट्रॉय भी नहीं कर रहे हो पैसे को। तो आप न, ना नया चार्ज क्रिएट कर सकते हो ना कुछ पैसा डिस्ट्रॉय कर सकते हो, बस आप ये पैसा जो है आपस में एक दूसरे के साथ ट्रांसफ़र कर सकते हो। मान लेते हैं चार दोस्त थे, एक के पास थे बीस रुपये, एक के पास थे तीस रुपये।
तीसरे के पास भी थे बीस रुपये, चौथे के पास भी थे तीस रुपये। अब आप क्या कर सकते हो, ये डिस्ट्रीब्यूशन को चेंज कर सकते हो। मैं अपने दस रुपये किसी और को दे दूँ तो हो सकता है पचास, दस, बीस, बीस ऐसा स्प्लिट हो जाए, है ना। या हो सकता है पचास और फिर उसके बाद किसी के पास पचास है, एक के पास, अ, बीस है और बचे हुए दो लोगों के पास में पंद्रह पंद्रह है। तो इस तरीके का मतलब what I am trying to say is कि चार्जेस जो है वो एक दूसरे के बीच में ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं, बॉडीज़ के बीच में ट्रांसफ़र ऑफ चार्ज हो सकता है, लेकिन कभी भी कोई चार्ज डिस्ट्रॉय हो गया या क्रिएट हो गया ऐसा नहीं हो सकता। आप एक घर के बीच में बंद है तो आपका पैसा चोरी भी नहीं जा सकता, मतलब आपका पैसा सौ रुपये आपके पास टोटल थे तो आप पाँच दिन बाद भी जब घर से निकलेंगे आप चारों के पास मिला के सौ रुपये ही रहेगा, है ना। ना नए पैसे आप क्रिएट कर पाए, ना आप अपने पास के पैसे को डिस्ट्रॉय कर पाए। मेरी बात समझ में है ना। तो this happens कि चार्ज हमेशा क्रिएट भी नहीं होगा, डिस्ट्रॉय भी नहीं होगा, हमेशा एक बॉडी से दूसरे बॉडी में बस ट्रांसफ़र किया जा सकता है, लेकिन the total amount of charge in the universe is constant. ना नया चार्ज क्रिएट हो रहा है, ना कोई चार्ज डिस्ट्रॉय हो रहा है। ठीक है, मेरी बात समझ में आई? ओके, इलेक्ट्रॉन को क्या लिखा है यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन को थॉर्न पे स्टिंग मिलेगा, क्या मतलब थॉर्न पे मतलब? Hello Anthony, you are back. String theory, string theory मतलब आरो मुझे नहीं पता स्ट्रिंग थियरी आप क्या टोर अगेन नहीं समझा मुझे, पूरा सेंटेंस एक बार में लिख के बताओ एरो। एंड, uh, उसके पहले ये बताओ कि आपका ये कैसा चल रहा है preparation, how how are how are your preparations going on, and what about you Anthony, how are how are things with you, long time no see, है ना, अपन मतलब लाइव में नहीं मिले होंगे। हैरो प्रिपरेशन मतलब जेई की, नीट की, हाँ प्रिपरेशन किसकी मतलब आपकी प्रिपरेशन जेई का, yes. How is it going, वही तो पूछ रहा हूँ। अच्छा, wow, nice, going good sir. Okay, तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज समझ में आया कि मैंने क्या बोला कि चार्ज कभी भी क्रिएट नहीं हो सकता, कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं हो सकता, लेकिन हाँ एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर ज़रूर हो सकता है, है ना। ये एक स्टेटमेंट है। इसी स्टेटमेंट का एक और दूसरा तरीका इसी चीज़ को बोलने का कि the total charge of an isolated system is constant. अब वापस उसी एग्जाम्पल की बात करते हैं, आप चार दोस्त एक घर के अंदर बंद हो गए, बंद हो गए मतलब आप दुनिया से कट ऑफ हो चुके हो, मतलब आप एक आइसोलेटेड सिस्टम बन चुके हो, है ना। मैंने आपको बोला ना कि आपके पास फ़ोन नहीं है, अब फ़ोन नहीं है क्यों बोला मैंने, नहीं तो आप बोलते हैं अरे सर मैंने मैंने उसको दो सौ रुपये फ़ोन पे कर दिया तो अब उसके पास दो सौ रुपये है। मैं उस चीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ, है ना।
या आप बोलोगे कि सर घर के बाहर से हमको किसी ने फ़ोन पे कर दिया या हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया। इसलिए मैंने आपको बोला कि आप सारी चीज़ों से कट ऑफ हो चुके हो, ना आपके पास फ़ोन है, ना आपके पास कोई आपके बैंक कार्ड, बैंक का एक्सेस है, ना आपके पास एटीएम कार्ड है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ आपके पास फिजिकली सौ रुपये हैं चार लोगों के पास मिलाकर, है ना। तो आप क्या हो गए, आप एक आइसोलेटेड सिस्टम हो गए। तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को दूसरे तरीके में क्या बोला गया, the total charge of an isolated system is constant. मतलब आपके एग्जाम्पल में द टोटल पैसे ऑफ दैट आइसोलेटेड सिस्टम, आप चार दोस्तों का जो एक आइसोलेटेड सिस्टम क्रिएट हुआ है, दैट इज कांस्टेंट, है ना। क-, सही है sir. He is saying about quarks which have plus Q by three. अच्छा ओके यार, वो सारे जो पार्टिकल्स हैं ना उनके ऊपर अभी भी स्टडी चली रही है। तो क्या होता है कि ये सारी चीज़ें जो है ना अभी तक हमारे सब एटॉमिक पार्टिकल्स, या अगर रिसर्च हो भी चुकी है, बन भी चुका है, तो हमारे सिलेबस में अब तक वो चीज़ नहीं आई है। तो वही ऑफकोर्स जैसा हमारा एजुकेशन सिस्टम चल रहा है, जैसे हम समय के हिसाब से काफ़ी पीछे चल रहे होते हैं, तो आने वाले पाँच दस सालों में जब आप लोगों के बच्चे पढ़ रहे होंगे तो उस टाइम पर डेफिनेटली वो ये सारे पार्टिकल्स के बारे में पढ़ेंगे, है ना। लेकिन अभी तक जो हमारे सिलेबस का पार्ट है उसमें तो हम यही मानते हैं कि हमारे जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, वही सबसे fundamental पार्टिकल्स है। उससे छोटे चार्ज नहीं हो सकते, उससे छोटे मास नहीं हो सकते। हाँ जी ना जी, है ना। उससे छोटे मास हो सकते हैं, सॉरी, है ना, उससे छोटा चार्ज नहीं हो सकता, उससे छोटा मास हो सकता है, क्योंकि मास के लिए तो सबसे छोटा पार्टिकल एटम है ना। तो आ, मास हो सकता है, क्योंकि मैंने आपको बोला कि बिना चार्ज के भी बॉडीज एग्जिस्ट कर सकती है, लेकिन हाँ चार्ज उससे छोटा नहीं हो सकता, ठीक है, ठीक है। केमिस्ट्री नहीं होता मुझसे ऑर्गेनिक, ओहो क्यों नहीं हो रहा केमिस्ट्री ऑर्गेनिक। नेम्ड रिएक्शंस, हाँ वैसे तो आपको काफ़ी बार लोगों ने बोल रखा होगा ये, लेकिन ऑर्गेनिक में बस नेम्ड रिएक्शंस अच्छे से करके चले जाओ और दो चार बेसिक चीज़ें याद कर लो, जैसे अल्कोहल का कंबशन करने से वाटर एंड सी ओ टू बनता है, है ना, इस तरीके की बेसिक चीज़ें। अब हालांकि मैंने भी इसको कब दो हज़ार सत्रह में पढ़ा है आई थिंक लास्ट, है ना, तब से मैंने नहीं पढ़ा है, तो it has been seven years since then. तो मुझे भी नहीं पता कि केमिस्ट्री में और अभी मतलब रिसेंटली क्या हुआ है, बट हाँ ये कुछ दो चार चीज़ें मुझे याद है। तो वही नेम्ड रिएक्शंस अच्छे से कर लेना और इस तरीके के जो बेसिक रिएक्शंस है ना, जिनको आप जनरलाइज्ड फॉर्म में याद कर सको वो याद करके चले जाना। बैलेंसिंग तो टाइम पे हो ही जाती है, नहीं भी बैलेंसिंग करने का तो वैसे बैलेंसिंग भी बोर्ड्स में इंपॉर्टेंस होता है, यहाँ पर तो इंपॉर्टेंस है नहीं। जेई वगैरह में आपको बस पता होना चाहिए क्या चीज़ों को मिक्स करने से क्या चीज़ बन रही है या फिर कैसी कैसी चीज़ें हो रही है। तो ऑर्गेनिक में नेम्ड रिएक्शंस के बेसिस पे और कुछ बेसिक जो जनरल रिएक्शंस होते हैं उनको याद कर लो, तो आई थिंक ऑर्गेनिक का एटलीस्ट कुछ क्वेश्चंस जो है वो आपके बन जाएंगे, ऐसे आप ब्लैंक नहीं बैठे रहोगे ऑर्गेनिक में, है ना। डिवाइड करके तो इलेक्शन का, हाँ?
आ, अच्छा, जैसे एटम को डिवाइड करके इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन आया है, ऐसा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकता डिवाइड, है ना। ओहो, फोकस नहीं सेट है क्या? फोकस सेट करना पड़ेगा, एक मिनट। ये ऑटो फोकस पे सेट है ना, तो मैं इसका फोकस सेट कर देता हूँ, एक मिनट। यस, आ गया, कूल। फोकस सेट हो गया ना। मैं फ्रेम के अगर बाहर जाता हूँ तो फिर वो जो भी एलिमेंट उसको दिख रहा होता है कैमरा उसके ऊपर फोकस हो जाता है, बट ओके। तो हाँ, आप मतलब अभी तक हमारे सिलेबस जहाँ तक है, हम जितना पढ़ रहे हैं, हमारा जेई का जितना सिलेबस है, नीट का जितना सिलेबस है, अभी जो हम जेई में पढ़ रहे हैं, अभी जो हम सीबीएसई में इलेवन ट्वेल्थ में जो भी हम पढ़ रहे हैं इंडिया में, at this point of time हमारे सिलेबस के हिसाब से इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन को फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता। Those are the smallest fundamental units, है ना। एक्चुअल में हो चुके हैं उसके और डिविजन्स, उसके अंदर और छोटे छोटे पार्टिकल्स बन चुके हैं, लेकिन वो अभी तक हमारे सिलेबस में नहीं आए हैं, तो इसलिए अभी हम उनको नहीं स्टडी करेंगे, ठीक है। ये तो सर मेरी भी प्रॉब्लम है। अच्छा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपकी भी प्रॉब्लम है सिद्धार्थ? तो अगर आपकी भी प्रॉब्लम है केमिस्ट्री के लिए तो आपको ऑर्गेनिक को, मतलब ऑर्गेनिक को आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा, ऑर्गेनिक के आपको रिएक्शंस याद करने पड़ेंगे और समझना पड़ेगा। मैकेनिज्म्स मोस्टली इशू लाते हैं, है ना, जो मैकेनिज्म्स होता है या जैसे आइसोमर्स वगैरह होता है ना, वो सारी चीज़ों में डेफिनेटली आती है डिफ़िकल्टी, है ना। मुझे भी थोड़ी बहुत आती थी, लेकिन वही चीज़ है कि आप जैसे जैसे थोड़ा टाइम स्पेंड करोगे, वही चीज़ों को बार बार पढ़ोगे और डिटेल में समझने का ट्राई करोगे, तो फिर धीरे धीरे आप उस चीज़ के साथ कंफर्टेबल होना स्टार्ट हो जाओगे, ठीक है। तो समय दो उसको, थोड़ा सा हो जाएगा, ठीक है। एंड uh, सिद्धार्थ आपके पास तो काफ़ी टाइम है, एरो के पास ज़्यादा टाइम <laughs> नहीं है, if I am not wrong. Arrow इसी साल दे रहे हो ना, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ही है ना आपका जी, या नेक्स्ट ईयर है? इसी साल है I think. Quarks तो प्रोटॉन के अंदर है, पर इलेक्ट्रॉन के अंदर क्या है? स्ट्रिंग, ओ अच्छा, स्ट्रिंग थियरी ऑफ है। हाँ, ये मतलब अभी वही वही चीज़ है कि किसके अंदर क्या है वगैरह, वो सारी चीज़ें हमारे सिलेबस में नहीं है, और इसलिए, और मैंने भी उसको ऑनेस्टली मतलब मैं बताऊँ तो मैंने भी उसको इन डेप्थ में जाके पढ़ा नहीं है कभी। मैंने सुना है बस ये सारी चीज़ों के बारे में, लेकिन कभी हमारे, because हमारे सिलेबस का ही वो पार्ट नहीं है, तो इसलिए कभी हमने उस चीज़ के ऊपर फोकस नहीं किया और उस चीज़ को पढ़ा नहीं, because अभी भी वो सब एक्सपेरिमेंटेशन स्टेज में ही है। बहुत सारी चीज़ें कंफर्म हुई है, लेकिन उसके पीछे की और बहुत सारी चीज़ें अभी भी कंफर्म होना बची है, बचा है। तो जब वो सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएगी, उसके बाद वो हमारे सिलेबस में ऐड होगी, उसके बाद वो अकेडमिक्स में आएगी, तब तक टाइम लगेगा। तो वो फुल्ली मैच्योर्ड चीज़ें नहीं हैं अभी, और इसीलिए मैं उसके बारे में नहीं पढ़ता। ओ इस साल नहीं आ रहा हो, दो हज़ार पच्चीस में है। अरे भाई तो फिर तो बहुत टाइम है, बहुत टाइम है, है ना। तो तुम लोग फिर सिद्धार्थ और एरो, एरो असली नाम नहीं बताया ना आज तक एरो ने, है ना, एरो ब्रांच।
एरो ब्रांच के नाम से फेमस है हमारे चैनल पे। अगर आप पुराने जाके, कोई अगर नया आया है चैनल पे फर्स्ट टाइम, अगर पुराने स्ट्रीम्स पूरा इलेवेंथ में जितने चैप्टर्स हमने पढ़े हैं उसके जाके स्ट्रीम्स देख लेना। एरो ब्रांच तो फेमस है भैया, बोला था एक बार, भूल गया मैं, भूल गया मैं फिर। बहुत सारे लोगों ने बताया था, जैसे अभी भी मैंने देखा ना आरती शर्मा देखा तो I knew कि एस से नाम था बंदे का, पर मुझे याद नहीं आ रहा था, सिद्धार्थ था या क्या, ओ सोविक, उहू याद आ गया, एरो सोविक बताया तो था। वही होता है, ऐसे याद नहीं रह पाते नाम, राइट। ओके, तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज समझ में आया, मैंने आपको दो तरीकों से बताया, दो डेफिनेशंस है कि चार्ज कभी भी क्रिएट नहीं हो सकता, डिस्ट्रॉय नहीं हो सकता। हाँ, आप एक दूसरे के बीच में ट्रांसफ़र कर सकते हो। उसी तरीके से अगर आपके पास कोई एक आइसोलेटेड सिस्टम है, उस आइसोलेटेड सिस्टम के अंदर टोटल चार्ज जो है वो कांस्टेंट रहेगा, है ना। इसके ऊपर एक छोटा सा एग्जाम्पल भी दे देता हूँ मैं, ताकि आप लोग समझ सको। मान लेते हैं अगर मेरे पास में ये एक डब्बा है, डब्बा क्या है, डब्बा मतलब एक आइसोलेटेड सिस्टम है। इसके ऊपर मैंने बोला कि एक बॉडी है मेरे पास जिसके ऊपर दो कूलम का चार्ज है, प्लस टू कूलम का, ठीक है। एक दूसरी बॉडी है मेरे पास जिसके ऊपर माइनस थ्री कूलम का चार्ज है, और अगर मेरे पास एक तीसरी बॉडी है जिसके ऊपर प्लस सेवन कूलम का चार्ज है, ठीक है। अब क्या हुआ, मैंने ये डब्बा लिया और इस डब्बे को बहुत जोर जोर से पूरा शेक शेक वेल कर दिया, शेक वेल, शेक वेल होता है ना, शेक वेल बिफोर यूज वाला वो। उसके बाद मैंने इसको वापस रख दिया। आइसोलेटेड सिस्टम है, क्या हुआ, सारी बॉडी एक दूसरे से, तीनों बॉडी एक दूसरे से टकराई वगैरह, बहुत कुछ हुआ, इनके बीच में चार्ज ट्रांसफर हो गया कुछ कुछ, है ना। चार्ज ट्रांसफर मतलब एक का दूसरे ने ले लिया, so on and so forth. मैं बोलता हूँ कि एक बॉडी के ऊपर अब प्लस फाइव कूलम का चार्ज है, दूसरी बॉडी है जिसके ऊपर माइनस टू कूलम का चार्ज है, तो मुझे बताओ कि तीसरी बॉडी के ऊपर कितना चार्ज होगा, है ना। अब आप बोलोगे सर ऐसी चिंदी चीज़ें क्यों पूछ रहे हो, ताकि आप समझ सको कंजर्वेशन ऑफ चार्ज वर्क कैसे करता है। बड़ी सिंपल सी बात है कि अगर ये आइसोलेटेड सिस्टम है तो पहले मैं देखूंगा कि इसके ऊपर टोटल चार्ज कितना था। इसके अंदर तीन बॉडीज थी, एक बॉडी के ऊपर दो कूलम, दूसरे बॉडी के ऊपर सात कूलम, टोटल हो गया नौ कूलम, और तीसरी बॉडी के ऊपर माइनस थ्री कूलम, तो nine minus three six coulomb, तो टोटल सिक्स कूलम जो है ये इस आइसोलेटेड बॉडी के ऊपर, इस आइसोलेटेड बॉडी के अंदर टोटल सिक्स कूलम चार्ज था, ठीक है। आइसोलेटेड बॉडी का मतलब क्या है, आइसोलेटेड बॉडी मतलब जो बाहर के एनवायरनमेंट से कट चुकी है ना, कट ऑफ हो चुका है, बाकी के बाहर के एनवायरनमेंट से हम कट ऑफ करके उसको रख चुके हैं, मतलब यहाँ पे कोई कोई ना बाहर से मास ट्रांसफ़र होगा ना कोई चार्ज ट्रांसफ़र होगा, तो ना यहाँ का कोई चार्ज एस्केप आउट कर सकता है ना कोई नया चार्ज अंदर आ सकता है। अब क्या हुआ कि मैं फाइनल स्टेज में भी अगर देखूँ तो फाइनल स्टेज में इसके चार्ज को अगर आप देखो तो मुझे पता है एक पाँच कूलम है, एक दो कूलम है, और जो अननोन है उसको मैं एक्स मान लेता हूँ, है ना। ये सब मिला जुला के होना अभी भी छः कूलम भी चाहिए, है ना, छः कूलम भी तो होना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला कि एक आइसोलेटेड सिस्टम है तो उसमें टोटल चार्ज जो है वो कांस्टेंट होना चाहिए। तो बस पाँच में से दो गया तीन, तो तीन उधर चले जाएगा, सिक्स माइनस थ्री करो आपको मिल जाएगा थ्री कूलम। तो आपको पता है कि ये जो तीसरा पार्टिकल था, जो या जो तीसरी बॉडी थी, इसके ऊपर चार्ज कितना आएगा, तीन कूलम।
सही है। तो यही एक एग्जांपल हो गया नॉर्मल सा कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का कि अगर आपके पास कोई भी कोई भी आइसोलेटेड बॉडी है तो उस आइसोलेटेड बॉडी के ऊपर टोटल चार्ज जितना भी रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा, इनिशियली जितना था फाइनली भी उतना ही रहेगा। सही है। ट्रांसफ़र ऑफ charges हो सकते हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ charges हो सकता है, लेकिन अल्टीमेटली जो टोटल चार्ज है वो हमेशा कांस्टेंट आने वाला है। हाँ जी ना जी, सर नो सर, क्लियर है पहली property of charge, conservation of charge. हो गया क्या, क्लियर है क्या? ओ my God, हम एक घंटा क्रॉस कर चुके हैं, हमको लास्ट ही थोड़ी सी चीज़ें बची है वैसे भी आज के लेक्चर की। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला कि हम लोग थोड़ा सा स्टार्ट कर रहे हैं, अभी हम जैसे एंटर कर रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के पहले चैप्टर का पहला लेक्चर है, तो इसलिए हम थोड़ा सा स्लोली ले रहे हैं, लेकिन हम धीरे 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 जैसे हम चैप्टर में आगे बढ़ेंगे हम थोड़ी सी स्पीड पिकअप करने का ट्राई करेंगे। सही है, और स्पीड पिकअप भी करेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि आप जो चीज़ आज पढ़ रहे हैं, जो चीज़ अभी पढ़ रहे हैं, जो समझ रहे हैं, उसको आप इतने अच्छे से समझ लें ताकि आपको आगे कहीं स्टक फील ना हो, है ना। इसलिए मैंने आपको बोला स्टार्टिंग में कि अगर आपको थोड़ा बहुत भी रिपीटेटिव लगे चीज़ें या स्लो लगे, बेयर विथ it, क्योंकि I feel कि this is important. इस स्पीड से आप चलते रहो, सारी चीज़ें ग्रो करो। अभी हम जस्ट ट्वेल्थ का स्टार्ट किया, अभी हमने अप्रैल महीने को भी एक हफ्ता और बचा है, है ना, तो हमारे पास इनफ टाइम है, हम धीरे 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 करते हुए कोर्स भी हो जाएगा, टाइम से सब खत्म हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होना कि भाई हम जून जुलाई अगस्त अगस्त वगैरह तक हमने सारा सिलेबस ख़त्म कर दिया भाग भाग के दौड़ दौड़ के, और उसके बाद में सितंबर में हमको लग रहा है कि पर आता तो कुछ नहीं है, तो हमको फिर से पढ़ना पड़े, है ना। तो इससे बेटर ये है कि हमने जितना पढ़ा उतना हमको आता है, ये इंपॉर्टेंट है ना। इसलिए हम थोड़ा स्लो चल रहे हैं, लेकिन इंश्योर ये करेंगे कि हमको चीज़ें सारी समझ में आ रही है, ठीक है। Okay, second property of charge की बात करते हैं, which is quantization of charge. ठीक है सर, अभी ट्वेल्थ में आते ही प्रेशर लग रहा है सडनली। हाँ लगेगा, लगता तो है, प्रेशर फील होगा, क्योंकि यहाँ पे this is the point, जब तक हम इलेवेंथ में होते हैं ना, क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही सीधी सी चीज़, आप कहीं कोचिंग जाते हो नहीं जाते हो जो भी कुछ है, जब आप इलेवेंथ में होते हैं आपको पता होता है कि यार हमसे सीनियर भी तो एक बैच है जो प्रिपेयर कर ही रही है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड वाले जो पढ़ रहे होते हैं, है ना। तो आप होते हो जूनियर बैच, है ना। ये वैसा ही हो गया कि जब जो घर का छोटा सिबलिंग होता है, सबसे छोटा, उसको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं फील होती, वो थोड़ा फ्री फील करता है, क्योंकि उससे बड़े वाले लोग भी तो होते हैं घर में, काइंड ऑफ, है ना। लेकिन जैसे ही ट्वेल्थ वाली बैच अब निकल जाएगी अगले हफ्ते से और अब आप ट्वेल्थ बन जाओगे, तो now you will become the senior and now you will have your juniors coming in, है ना। तो अब आप ही वो लास्ट तो अब आपको प्रेशर फील तो होगा कि यार अपना आधा आधा टाइम, दो साल के प्रिपरेशन में से एक साल का टाइम जा चुका है और अब ट्वेल्थ बचा है। अब आपको सारी चीज़ें याद आएगी। जैसे आपने तो बोला आपका सिर्फ के टी जी बचा है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जिनका बहुत सारे इलेवंथ के भी टॉपिक्स छूटे होंगे, तो अब उनको स्ट्रेस आएगा कि सर ट्वेल्थ आ गया, ट्वेल्थ का भी इतना सारा सिलेबस पढ़ना है, हमको बोर्ड्स के भी प्रिपरेशन करना है, हमको हमारी कॉम्पिटेटिव की भी प्रिपरेशन करनी है, हमको सी ई टी की भी प्रिपरेशन करनी है, फिर हमको इलेवंथ के टॉपिक्स जो बचे हुए हैं उनको भी कवर करना है। सर अब इतना सारा कैसे होगा, तीन सब्जेक्ट है सर, इस बार तो हमको बोर्ड्स भी देनी है तो हमको एडिशनल सब्जेक्ट्स भी पढ़ने पड़ेंगे, है ना, जहाँ पे हमको बोर्ड्स में जाके एग्जाम्स देनी है जिनकी, है ना। कोई कंप्यूटर साइंस लेके बैठा होगा, कोई फिशरीज़, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स, जो भी जो भी सब्जेक्ट लेके बैठे होंगे उन सब्जेक्ट्स का भी लोड आएगा। तो यस, प्रेशर तो फील होगा सडनली, है ना, और दैट इज़ वेरी नेचुरल। लेकिन वही चीज़ है कि इलेवेंथ काइंड ऑफ जो होता है ना आपका, वो एक आपको एक साल का रन टाइम यही इसी प्रेशर को एब्जॉर्ब करने की प्रिपरेशन के लिए होता है। अब जिन लोगों ने इलेवेंथ को ही बहुत सीरियसली नहीं लिया, इलेवेंथ को बहुत लाइटली लेते रहे, उनको स्लाइटली ज़्यादा फील होगा ये प्रेशर। हर किसी को फील होता है, है ना, कोई भी ऐसा नहीं है जो कितना भी अच्छा जो इलेवेंथ का टॉपर भी रहा होगा उसको भी ट्वेल्थ में आके प्रेशर फील होता है। लेकिन आपको कितना प्रेशर फील हो रहा है या आप वो प्रेशर को कितना इफेक्टिवली मैनेज कर पा रहे हो अपने ऊपर, ये डिपेंड करेगा कि आपने इलेवेंथ का एक साल कैसे गुजारा है, है ना। तो वो चीज़ें थोड़ी थोड़ी मैटर करेगी, राइट। तो चिंता नहीं करनी है सिद्धांत, सिद्धार्थ सबके साथ होता है, है ना, तो डू नॉट वरी, है ना। थोड़ा सा प्रेशर फील होगा, लेकिन हाँ चीज़ें करते जाओ, ये इंश्योर करो कि जो भी आप पढ़ रहे हो आपको समझ में आ रहा है, और जब पढ़ रहे हो जो चीज़ पढ़ी समझ में आ गई उसके ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करके उसको तब के तब रैप अप करके ख़त्म करके फेंक दो। ये मान लो कि मुझे फिर से ये टॉपिक पढ़ने के लिए, ये चैप्टर पढ़ने के लिए, ये इसके क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए फिर से टाइम नहीं मिलने वाला है, नहीं ही मिलने वाला है, ये मान के चलो। You have no time for revision, ये अजम्पशन के साथ ही अपनी प्रिपरेशन करो। ऐसा मानो कि आज अगर मैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज पढ़ रहा हूँ तो अब मुझे जाकर सीधा एग्ज़ाम में, जेईई के एग्ज़ाम में बैठकर या नीट के एग्ज़ाम में बैठकर क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का क्वेश्चन सॉल्व करना है, दैट्स इट। उस लेवल की प्रिपरेशन अभी आपको करनी पड़ेगी। रिविजन जो आपको मिलेगा एट दी एंड अगर आपका समय बचता है तो वो बोनस रहेगा, वो एनीवेज आपको करना ही पड़ेगा टू ब्रश अप थिंग्स। लेकिन उस टाइम आपके पास इतना समय नहीं होगा कि यार क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज उस टाइम समझा नहीं था तो let me go back and try to read and understand and learn that new concept. ऐसा नहीं होगा पॉसिबल। क्योंकि क्यों नहीं पॉसिबल होगा? आप बहुत सारे लोग आ जाएंगे बोलेंगे कि सर ऐसा थोड़ी होता है, हमने तो किया है, हमने एंड मोमेंट पे आके बहुत सारे ऐसी चीज़ें प्रिपेयर करी थी जो हमने कभी नहीं करी थी। लेकिन समझना मेरी बात को, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ ना छोटा सा, अगर क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज है, अगर आपको ये अभी नहीं समझा तो इससे रिलेटेड, इससे लिंक्ड सारी चीज़ें नहीं समझ में आएगी। ऐसा कोई भी क्वेश्चन होगा जहाँ पे छोटा सा भी बेसिक यूज़ हो रहा होगा किसी पुरानी चीज़ का, वो अगर आपको नहीं आता तो आपका वो पूरा क्वेश्चन ही छूट जाएगा, है ना। जैसे अभी नॉर्मली अगर आपने वर्क पावर एनर्जी अच्छे से नहीं किया, या वो भी छोड़ो, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन अगर आपने अच्छे से नहीं किया, अभी अगर electrostatics में कहीं पर कोई एक ऐसा क्वेश्चन आ जाता है जहाँ पे एक छोटी सी पुली लगी और पुली के ऊपर कोई तो फ्री बॉडी डायग्राम आपको बनाना है। अब अगर आपने न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन ही अच्छे से नहीं किया है ये सोच के कि बाद में कर लेंगे, तो वो चैप्टर आपका मिसिंग है, तो उससे सिर्फ आपको उस चैप्टर में नुकसान नहीं हो रहा है, वो जहाँ जहाँ पर भी अपना प्रेजेंस दिखाएगा वो सारी चीज़ें आपके लिए बाउंसर होती चली जाएगी। एंड इसीलिए इट इज़ इंपॉर्टेंट कि जो भी आप पढ़ रहे हो इंश्योर करो कि वो सारी की सारी चीज़ें आप अच्छे तरीके से प्रिपेयर करके समझ रहे हो, दैट्स ऑल, है ना। स्ट्रेस नहीं लेना है कुछ, बाकी तो हो जाएगा, मैनेज तो हो जाएगा। है हाँ, इलेवेंथ में छः घंटे पढ़ते थे, लेकिन जब से रिजल्ट आया है टेन प्लस आवर हो गए हैं। टेन प्लस तो यूजुअली चला ही जाता है ना, टेन तो हम्म, आजकल बेयर मिनिमम हो गया है कि टेन आवर्स करना ही पड़ जाता है, टेन क्रॉस तो हो जाता है। और वो हाँ थोड़ा सा उसके साथ यूज्ड होने में टाइम लगेगा, लेकिन हाँ ऐसा भी नहीं है कि आपको पूरे चौबीस घंटे सिर्फ सिर्फ पढ़ाई को ही देने हैं, है ना। आप अपने दिन के आधा एक घंटा डेढ़ घंटा निकाल सकते हो खुद के लिए, खुद के ऊपर काम करने के लिए, रिलैक्स के लिए, या खुद के फिज़िकल फिटनेस के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए। लेकिन बाकी सारा समय जो भी है आप वेस्ट मत करो फिर, है ना। जैसे अगर बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर अब हमने इतनी सारी पढ़ाई की, क्या हम तीन घंटे खुद के लिए नहीं ले सकते? मैं बोलता हूँ ठीक है ले लो, तो क्या कर रहे हो उस तीन घंटे में? तो सर रीलें देख रहे हैं। नो लॉजिक नो सेंस, है ना। क्या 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 पा क्या पा रहे हो आप रील्स से, है ना। ठीक है देखना है देखो, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि एंटरटेनमेंट वगैरह सारी चीज़ें छोड़ दो, सैक्रिफाइस कर दो, फुल सैक्रिफाइस वगैरह। मैं एकदम उस तरीके का भी इंसान नहीं हूँ जो मैं सारी चीज़ें आपको ड्रॉप आउट करने का बोलता हूँ। लेकिन आ, ये ऐसा है ना कि जो चीज़ें आपके सिर्फ थोड़ा सा आपको मेंटल प्लेजर के लिए है या बस थोड़ा सा रिलैक्सेशन के लिए, खुशी के लिए, जो प्रोडक्टिव नहीं है, वो चीज़ें आपको दस पंद्रह बीस मिनट कर लो, आधा घंटा कर लो, दैट्स ऑल, है ना, at this point of time, क्योंकि उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके पास है लाइफ में अभी करने के लिए। अगर आप यही समर वेकेशन में बैठ के दो दो घंटे भी रीलें देख लोगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो समय में एनीवेज आप आपके पास कोई ज़्यादा प्रायोरिटी वाली चीज़ है नहीं उस टाइम आपके हाथ में। लेकिन at this point of time जब आपके पास ज़्यादा प्रायोरिटी वाली चीज़ें हैं आपके पास हाथ में, तो आपने उन चीज़ों को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए, है ना। तो इसीलिए आप थोड़ा बहुत समय खुद के लिए निकाल सकते हो, लेकिन बाकी सारा समय आपको पढ़ाई को देना पड़ेगा, है ना, क्योंकि अब आपका सिलेबस भी बढ़ जाएगा, आपके ऊपर धीरे धीरे प्रेशर आते जाएगा। और अगर आप at this point of time, अगर आप अभी से पहले दिन से, ट्वेल्थ के पहले दिन से अगर आप ये सारी चीज़ों को राइट पेस में नहीं करते चले जाओगे फॉलो, अगर आप चीज़ों को मिस आउट करते चले जाओगे अभी से ही, अभी का आधे आधे एक एक घंटे का जो आपका आलस है वो आगे चल के आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देगा। बिकॉज अगर आपने अभी ठीक है यार Electric Charges and field का एक लेक्चर आज नहीं करते, छोड़ो बस हो गया, वो एक लेक्चर का जो बैकलॉग है ना वो आपका बढ़ते ही चला जाएगा, वो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब वो एक लेक्चर जो है वो सीधा बढ़ते बढ़ते तीन चार पाँच लेक्चर का आपका बैकलॉग बन गया, उसकी वजह से आपने पूरा चैप्टर छोड़ना चालू कर दिया, उसकी वजह से आप आगे चल के कितना ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हो वो सारी चीज़ें, और फिर उसके साथ कोप अप करने में बहुत टाइम लगेगा।
इम्पॉसिबल तो नहीं होगा लेकिन बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, है ना। तो इसलिए क्यों अपने टेंशन को बढ़ाना है ना, रोज़ थोड़ा थोड़ा करो, कंसिस्टेंटली करो, है ना, that is important. ऐसा नहीं कि एक दिन करा तो मैंने आज दस घंटे पढ़ लिया, अब कल एक घंटा पढ़ लिया, दो घंटा पढ़ लिया, छोड़ दिया, है ना। कंसिस्टेंसी के साथ में दस घंटे की जगह आठ आठ घंटे भी पढ़ोगे लेकिन कंसिस्टेंटली रोज़ पढ़ोगे तो ज़्यादा इम्पैक्टफुल और ज़्यादा फ्रूटफुल रिजल्ट्स निकल कर आएंगे, ठीक है। Okay, coming back to quantization of charge. Quantization of charge क्या होता है? The smallest charge that can exist independently is the charge on one electron, which is known as fundamental charge. ये चीज़ हमने पहले ही बोली थी, है ना, कि जो स्मॉलेस्ट पॉसिबल चार्ज है, तो जो स्मॉलेस्ट पॉसिबल चार्ज है जिसको हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना, वन ई negative लिखते थे हम इस तरीके से। ये होता है हमारा सबसे छोटा फंडामेंटल चार्ज, जिसकी वैल्यू कितनी होती है याद है क्या? Minus one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb, है ना, अभी अभी बताया था थोड़ी देर पहले। तो this is the smallest possible negative charge. मैंने तभी भी बोला वही चीज़ है कि जो, जो स्मॉलेस्ट पॉसिबल चार्ज एग्जिस्ट कर सकता है that is one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb, ठीक है। और इसी को हम फंडामेंटल चार्ज बोलते हैं। अब फंडामेंटल चार्ज बोल दिया मतलब सारे के सारे चार्जेस इसी से बनेंगे, है ना। तो ज-, ये देखो मैंने यहाँ पे भी लिख के दिया है, ये वन ई की value one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. अगर negative चार्ज है तो negative लगा दोगे, अगर प्रोटॉन की बात कर रहे हो तो इसी वैल्यू के आगे आप positive लगा दोगे। Charge always exist in integral multiple of these fundamental charge. मतलब अब अगर अगेन मेरे पास कोई बॉडी है जिसके ऊपर मैंने बोला पाँच, अब आप समझ गए होंगे मैं कोई बॉडी बोल रहा हूँ मतलब मैं कौन सी बॉडी की बात कर रहा हूँ। <laughs> पाँच कूलम का चार्ज है इस बॉडी के ऊपर, पाँच कूलम का चार्ज है। अगर मैंने बोला पाँच कूलम का चार्ज, क्या इसके ऊपर पाँच कूलम का चार्ज एग्जिस्ट कर सकता है? इंटरेस्टिंग, चेक करना पड़ेगा। क्यों चेक करना पड़ेगा सर? चेक इसलिए करना पड़ेगा कि एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb, ये सबसे स्मॉलेस्ट चार्ज है। अब अगर किसी बॉडी के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन आता है तो वन ई चार्ज आएगा, दो इलेक्ट्रॉन आते हैं तो टू ई चार्ज आएगा, दस इलेक्ट्रॉन आते हैं टेन ई चार्ज आएगा। और इलेक्ट्रॉन सबसे छोटा पार्टिकल है, मैंने आपको बोला इलेक्ट्रॉन को आप फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, उसको और छोटा नहीं कर सकते। तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि मैं एक बॉडी से दूसरे बॉडी पे साढ़े दस इलेक्ट्रॉन गए हैं? नहीं बोल सकता। It has to be integral multiple. और अगर सिर्फ इंटीग्रल मल्टीपल के टर्म्स में चल रहा है तो आपकी किसी भी बॉडी के ऊपर जो टोटल चार्ज है that should be an integral multiple of fundamental charge. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी बॉडी के ऊपर एक्ट करने वाला जो टोटल चार्ज क्यू है that is always plus और माइनस डिपेंडिंग अपॉन जो भी नेचर ऑफ चार्ज है, n times of E, where n क्या है, it is an integer. सही है। इसका मतलब अगेन, इसका मतलब क्या हुआ, इसको एक छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाने का ट्राई करूँ क्या, है ना, एक छोटा सा एग्जाम्पल दे दूँ। इसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो I think JEE में एक बार पूछा गया था, है ना, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। अ, सवाल में पूछा गया था कि can a charge of 8 into ten raised by minus eighteen coulomb given to a body, given to a body, है ना। ऐसा एक सवाल पूछा गया था सिमिलर सा, सिमिलर लाइंस पे काफ़ी पहले, है ना, जे जे या नीट में कहीं पूछा गया था। Can a charge of 8 into ten raised by minus eighteen coulomb given to a body, क्या इतना चार्ज किसी बॉडी को दिया जा सकता है? कैसे चेक करेंगे? तो आपको पता है कि किसी बॉडी को अगर आपको चार्ज देना है तो आप उसको इलेक्ट्रॉन्स के टर्म्स में ही दोगे, और इलेक्ट्रॉन्स हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल में ही जाएंगे, है ना। मैं ये नहीं बोल सकता कि साढ़े दस इलेक्ट्रॉन दे दिए या साढ़े पचास इलेक्ट्रॉन दे दिए या सवा पाँच इलेक्ट्रॉन दे दिए, है ना, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक यूनिट है जिसको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। तो आप या तो एक इलेक्ट्रॉन दोगे या तो नहीं दोगे, या तो दो दोगे या तो नहीं दोगे, है ना, मतलब इंटीग्रल मल्टीपल में ही होगा। तो देखो मैं क्या करूँगा, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज लगाऊंगा, Q is equals to N ही होना चाहिए। Q मतलब total charge, eight into ten raised power minus eighteen. N की वैल्यू चेक करते हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन लगेंगे मुझे इतना चार्ज बनाने के लिए। ई की वैल्यू कितनी होती है, one point six into ten raised power minus nineteen, सही है, ओके सर। तो एन की वैल्यू यहाँ से कितनी बनेगी, it will be eight into ten raised power minus eighteen divided by one point six into ten raised power minus nineteen, ठीक है, ओके सर। यहाँ पे ध्यान से समझना इस बात को। एट, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, मैं यहाँ पे इसको एक डेसिमल आगे ले लेता हूँ, तो मुझे मिलेगा eight into ten raised power minus eighteen divided by, इसको मैं सिक्सटीन कर दूँ, sixteen into ten raised to power, एक डेसिमल आगे तो एक ये और कम हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी, एट टू ज़ा सिक्सटीन होता है, वन बाई टू कितना होगा, पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे लिख रहा हूँ point five into ten raise to power twenty ऊपर जाएगा तो ट्वेंटी माइनस एटीन टू हो जाएगा, तो ये कितना आ गया पचास। तो मुझे एन की वैल्यू कितनी मिली, पचास। पचास is a integer, yes of course it is integer. अब अगर ये एक इंटीजर है, इसका मतलब अगर मैं पचास इलेक्ट्रॉन किसी बॉडी को देता हूँ तो उसके ऊपर minus eight into ten raise power minus eighteen coulomb का चार्ज आएगा। या मैं उल्टे तरीके से बोल सकता हूँ, किसी बॉडी से अगर मैं पचास इलेक्ट्रॉन ले लेता हूँ तो उस बॉडी के ऊपर eight into ten raise power minus eighteen coulomb का positive charge आ जाएगा, सही है। And since this is a integer तो मैं पचास इलेक्ट्रॉन का लेना देना कर सकता हूँ, तो येस it is possible कि मैं किसी बॉडी को इतना चार्ज दे दूँ। वहीं पर अगर ये एन की वैल्यू कुछ डेसिमल में आ जाती तो क्या मैं डेसिमल के टर्म्स में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर कर सकता हूँ? नहीं कर सकता। तो उस केस में आप बोलते कि नहीं, इतना चार्ज आप नहीं ट्रांसफर कर सकते, either it will be some little less than this और little more than this, so that आपका ये एन जो है वो इंटीजर वैल्यू ले ले कोई, कितने इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर पे आप कितना चार्ज ट्रांसफर कर सकते हो। बट आपको हर बार इस तरीके के सवालों में देखना पड़ेगा कि आपके number of charge particle transferred कितने हैं, अगर वो इंटीजर है तो ही it is possible, otherwise it is not, है ना। इसी चीज़ को हम बोलते हैं quantization of charge. Quantization of charge मतलब कि किसी भी बॉडी के ऊपर आने वाला जो टोटल चार्ज है वो क्वांटाइज्ड है, उसके सबसे छोटा से छोटा जो यूनिट है वो फिक्स्ड है, है ना। मेरी बात आ गई समझ में? क्लियर है? क्लियर है सर? मेरे स्कूल वालों ने मेरे से पर्सनल खुंदस निकाली है फॉर नो रीज़न। अरे क्या किया आपने, कुछ किया क्या स्कूल वालों के साथ में, कुछ टीचर टीचर को सुना दिया क्या प्रैक्टिकल्स में? क्यों झगड़े हुए क्या टीचर्स वगैरह के साथ? झगड़े वगैरह होते हैं जनरली, तो फिर ये चीज़ देखने मिलती है थोड़ी बहुत, है ना। इसलिए हम बोलते हैं, हम लोगों को भी बोलते थे, हमारे टीचर्स हम भी बोलते हैं अपने स्टूडेंट्स को कि स्कूल वालों से ऐसे पंगे वंगे तो मत ही लिया करो, जो बोल रहे हैं कि हाँ ठीक है, खुश रखो उनको, बस खुश रहो तुम, है ना। एनीवेज ऐसा वो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाते एनीवेज, जब उनको at the end internal marks भेजने होते हैं या प्रैक्टिकल मार्क्स भेजने होते हैं बोर्ड्स के लिए, तो हाँ एक दो दो तीन मार्क का डिफरेंस ला सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई बहुत सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं लाता क्योंकि स्कूल वालों को भी अपना खुद का रिजल्ट इंपॉर्टेंट होता है, है ना। तो वो ऐसा नहीं करेंगे कि इंटरनल्स में आपके बहुत बहुत मार्क्स काट लेंगे, उसकी धमकी आपको साल भर देंगे, लेकिन हाँ थोड़े बहुत दो चार पाँच मार्क्स तक का तो I can say कि होता है डिफरेंस होगा कि जो क्लास का टॉपर होगा या जिनको टीचर्स बहुत ज़्यादा पसंद करते होंगे उसके स्कोर में और आपके स्कोर में for the same answer probably difference आपको दो चार पाँच मार्क्स का देखने मिल सकता है, लेकिन हाँ उससे ज़्यादा नहीं फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। मैंने कुछ नहीं किया, बस बस कहते हैं कि N C E R T solve करो, बस N C E R T solve करो। हाँ तो आपने N C E R T नहीं सॉल्व किया क्या? मैंने एक बार बुक सॉल्व, N C E R T solve करो, मैं एक बार बुक सॉल्व, अच्छा कोई और सॉल्व कर रहे थे बुक तो बुक छीन ली, ठीक है। हाँ मतलब ऐसे स्कूल में इंस्टेंसेस होते रहते हैं, है ना, होते रहते हैं ऐसा। स्कूल के टीचर्स उनको ऐसा थोड़ा बहुत वो भी लगता है कि यार हमारा छोड़ के हमारा नहीं सुन रहे और ये अपने मन का कर रहे हैं, है ना, तो होती है सारी चीज़ें, ठीक है, कोई बात नहीं, don't mind it, कुछ नहीं फ़र्क पड़ेगा। ओके चलें आगे, क्लियर है तब तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज समझ में आ गया। किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम में कोई भी चार्ज क्रिएट नहीं किया जा सकता, डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, बस बॉडीज़ के बीच में आपस में चार्जेस का ट्रांसफर हो सकता है। वहीं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज मतलब किसी भी बॉडी के ऊपर आने वाला जो टोटल चार्ज है that will be always integral multiple of जो सबसे स्मॉलेस्ट हमारा फंडामेंटल चार्ज है उसके बराबर। सही है, यस सर नो सर। आगे चलें, नेक्स्ट थिंग, अब हम बात करेंगे किस चीज़ की, ओहो क्लिक, हाँ अब हम बात करेंगे ways of charging a body, है ना। This will be the last thing for today's lecture, है ना। आज हम ये आखिरी चीज़ है जो डिस्कस करने वाले हैं और इसके साथ ही हम इलेक्ट्रिकल चा-, Electric Charges के ऊपर के अपने डिस्कशन को रैप अप करेंगे, यहीं पर इसको ख़त्म करेंगे। सही है। इंपॉर्टेंट क्या है समझना, इंपॉर्टेंट ये है कि चार्जेस से रिलेटेड हमको जितना डिस्कशन करना था वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, है ना। सिर्फ हमको ways of charging a body देखना है क्योंकि एनसीईआरटी में ये दिया हुआ है। इसके ऊपर डायरेक्ट सवाल आपको नहीं मिलेगा जेई वगैरह में, जेई या नीट में, बोर्ड्स में इसके ऊपर सवाल पूछा जा सकता है दो तीन मार्क्स के लिए, तो इसलिए आपको पता होना आवश्यक है, इसलिए मैं बता देता हूँ। सही है। हेलो माधव, पास हो गए आप इलेवेंथ में, ओहो आपने वो देखा है या जो जी आई एफ्स आते हैं, हाँ? तो वैसा यार यहाँ पे डाल सकते हैं क्या, चैट में जी आई एफ डाल सकते हैं क्या? मैंने आज तक डाल के नहीं देखा। ओह start Q N A close. हम्म, हम्म, नहीं यार मैं जी आई एफ नहीं डाल पा रहा हूँ यहाँ पे, सिर्फ स्टिकर्स है। वो ऐसे नाचनगर वाले से जी आई एफ्स वगैरह में डाल देता खुशी के लिए, सेलिब्रेट करने के लिए, है ना। देखिए क्या कुछ सेलिब्रेट के लिए कुछ मिलता है क्या? हम्म, सेलिब्रेट के लिए कोई स्टिकर भी अवेलेबल नहीं है। ये क्या बात हुई, सेलिब्रेट के लिए कुछ नहीं, बताओ क्या बात हुई है। रोज अच्छा सा ढूंढ के मैं एक इमोजी डाल देता हूँ आपके लिए, है ना। अभी इमोजी डालना पड़ेगा, अब स्टिकर स्टिकर्स तो अच्छे मिल नहीं रहे यार। यहाँ पे एक ना डांस करने वाला बच्चा भी था, डांस करने वाला बच्चा भी था। ओहो हाँ मिल गया मिल गया, वूहू डाल दिया, है कि नहीं, सही है, ठीक है ओके। तो हाँ फन हो गया, फन हो गया, पास हो गई इलेवेंथ। चलो अब ट्वेल्थ की बारी है ना, तो ट्वेल्थ को अच्छे से करते हैं अब, है ना। ट्वेल्थ में से पास नहीं होना है हमको, बहुत अच्छा रैंक लेकर आना है। जेई नीट प्रिपेयर कर रहे हो क्या माधव, या सिर्फ, अ, ये दे रहे हो? अरे यार माधव, I remember कि ना, अ, आपका नाम भी कुछ और था, I think Madhav ही था क्या, या कुछ और नाम था आपका, अभी याद नहीं आ रहा मुझे, बट ओके आप बताओ, तब तक मैं ये ways of charging body, ways of charging a body continue करता हूँ, है ना। तो ways of charging a body, body कितने तरीके से चार्ज की जा सकती है उसको देखते हैं, है ना। अब ये चार्जेस जो है, हमने चार्जेस के बारे में पढ़ लिया, लेकिन अब बॉडी को चार्ज करने के भी तीन प्रकार होते हैं, तीन तरीके होते हैं, जिन तीन तरीकों से आप किसी भी बॉडी को, किसी अनचार्ज बॉडी को चार्ज कर सकते हो, है ना। तो ये तीन, तो इसके तीन वेज एनसीईआरटी में गिवन है, हम वो तीन वेज को फटाफट से समझ लेते हैं, और जैसे हमको ये तीन वेज समझ में आ गए उसके बाद में हम, अ, इस आज के लेक्चर को रैप अप करेंगे और Electric Charges के हमारे डिस्कशन को एंड करेंगे, ठीक है। तो तीन वेज क्या है चार्जिंग ऑफ बॉडी के। पहला तरीका है चार्जिंग बाय कंडक्शन। कंडक्शन का मित-, मतलब क्या होता है कि डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, मतलब दो बॉडीज के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करने से आप चार्जेस का ट्रांसफर अगर कर रहे हो तो आप बोलोगे कि it is known as, uh, charging a body by conduction. Conduction का मीनिंग अब क्या होगा, ध्यान से देखो। मान लेते हैं मेरे पास एक बॉडी है, ये अनचार्ज बॉडी है, ठीक है, ये अनचार्ज बॉडी है, तो इसके ऊपर चार्ज जो है वो क्या है, जीरो है, ये अनचार्ज बॉडी है। मैं क्या करूँगा, मैं एक बॉडी लूँगा, जो कि चार्ज बॉडी है। ये चार्ज बॉडी के ऊपर कुछ चार्जेस होंगे, है ना। ये ऐसी बॉडी है मेरे पास, है ना, ये कुछ चार्ज बॉडी है जिसके ऊपर कुछ चार्ज है। मैं क्या करूँगा, इन दोनों को कनेक्ट कर दूंगा। इन दोनों को मैंने एक, हाँ, या तो इन दोनों को टच कर दो या तो इनको एक वायर से कनेक्ट कर दो। इससे क्या होगा, जैसे ही आप इनको वायर से कनेक्ट करोगे, अब ये जो दोनों बॉडीज़ है, ये चार्ज जो है ये दोनों बॉडीज़ में आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो मैंने जैसे यहाँ पे तीन चार्ज बनाए ना, मान लेते हैं ज़्यादा बना देता हूँ, पांच चार्ज थे तो मान लेते हैं दो इस पर आ गए, तीन इस पर हो गए, है ना। ये डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा चार्जेस का, that is totally different thing, है ना, उसके ऊपर हम और अलग से डिस्कशन कर लेंगे जब हमारा, जब हमारा स्पेसिफिकली वो टाइम आएगा जब हमको डिस्कस करना रहेगा कि ये चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। But that is not the point at this of at this point of time. As of now हमको ये समझना इंपॉर्टेंट है कि किसी भी अनचार्ज बॉडी को आप चार्ज कैसे कर सकते हो। तो पहला तरीका ये है कि आप किसी एक दूसरी चार्ज बॉडी से उस अनचार्ज बॉडी को कनेक्ट कर दो, या तो वायर के थ्रू या तो डायरेक्ट टच कर दो। तो क्या होगा कि वो जो चार्जेस है, चार्जेस का रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा दोनों के बीच में, और ये जो जितने भी टोटल नंबर ऑफ चार्जेस है दोनों बॉडीज़ में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। सही है। Again conservation of energy, conservation of charges यहाँ पर भी लगेगा, है ना, तो उसका भी इंपॉर्टेंस है, तो उसको याद रखना। जैसे मैंने यहाँ पे चार्ज बॉडी के ऊपर अगर पांच positive charges दिखाए हैं, तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो फाइनल स्टेज में, फाइनल स्टेट में दोनों बॉडीज में मिला के टोटल प्लस फाइव चार्जेस ही है ना। तो चार्जेस का कंजर्वेशन हमेशा होता रहे, इस बात का आप जितना ध्यान रखें उतना आपके लिए अच्छा है। सही है। तो ये हमारा पहला मेथड हो गया जिसको हम बोलते हैं चार्जिंग बाय कंडक्शन। सही है। अब यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ है आ, जो मैं बता देता हूँ कि रीडिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। अगर शेप, साइज, मटेरियल सब कुछ सेम होगा दोनों बॉडीज़ का तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इक्वली होगा, है ना। तो ये तो बड़ी ऑब्वियस सी चीज़ है कि अगर ये दोनों बॉडीज़ आइडेंटिकल होगी, अगर आइडेंटिकल होगी तो उन पे जो चार्जेस है वो एग्जैक्टली हाफ हाफ जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होंगे। अगर ये दोनों बॉडीज़ आइडेंटिकल नहीं होगी तो फिर इनमें कुछ अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज होगा जो बहुत सारे डिफरेंट फैक्टर्स पर डिपेंड करेगा। However that that is not a part of our discussion at this point of time. अभी बस समझना ही इंपॉर्टेंट था कि अगर आप किसी अनचार्ज बॉडी को चार्ज करना चाहते हो तो पहला मेथड है कि आप उसको किसी चार्ज बॉडी से टच कर दो या कॉन्टैक्ट में ला दो, जिससे उन दोनों के ऊपर वो चार्जेस का डिस्ट्रीब्यूशन हो जाए और दोनों बॉडीज़ चार्ज हो जाए, या अल्टीमेटली जो अनचार्ज बॉडी थी अब उसके ऊपर भी कुछ ना कुछ चार्ज आ जाए। सही है, क्लियर है। सेकेंड वे की बात करते हैं। सेकेंड होता है हमारा चार्जिंग बाय इंडक्शन। इंडक्शन होता है विदाउट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, है ना। तो ये शब्दों का शब्दों को याद रखना है ना। पहले मैंने बोला कंडक्शन, कंडक्शन मतलब डायरेक्ट दो बॉडीज एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आएगी, चाहे वायर के थ्रू चाहे डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट के थ्रू। तो that is my method of conduction. और अगर मैं मेथड ऑफ इंडक्शन की बात करूँ तो मेथड ऑफ इंडक्शन में हम विदाउट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट बॉडी में चार्ज लाते हैं। अब ये कैसे करेंगे हम, मान लेते हैं मेरे पास एक बॉडी है ना, ये बॉडी है, ये अनचार्ज बॉडी है, इसके ऊपर अभी चार्ज कुछ भी नहीं है। मैं क्या करूँगा, मैं एक दूसरी चार्ज बॉडी इसके पास लाऊंगा, एक चार्ज बॉडी इसके पास लाऊंगा, टच नहीं करूंगा, पास लाऊंगा। मान लेते हैं ये नेगेटिवली चार्ज बॉडी है, ठीक है, ये नेगेटिवली चार्ज बॉडी है। नेगेटिवली चार्ज बॉडी मैंने इसके पास लाई, टच नहीं की, बस पास लाई, तो क्या होगा, क्या होगा? चार्जेस की बेसिक प्रॉपर्टीज याद करो। चार्जेस की बेसिक प्रॉपर्टी, चार्जेस की बेसिक प्रॉपर्टी थी कि लाइक चार्जेस अट्रैक्ट करेंगे और अनलाइक चार्जेस रिपेल करेंगे, ये एक प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी मैंने आपको एक छोटी सी चीज़ बताई थी कि अगर ये बॉडी अनचार्ज्ड है, क्या इसका मतलब ये है कि इसके ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं है? इसके ऊपर कोई भी नेट चार्ज नहीं है, लेकिन इसके ऊपर चार्जेस तो है। जितने नंबर ऑफ positive charges थे उतने ही नंबर ऑफ negative charges है, इसीलिए ये नेट चार्ज इस बॉडी पे न्यूट्रल है या जीरो है, है ना। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि इसके ऊपर charged particles ही नहीं है, है ना। तो क्या होगा, ध्यान से देखना, नेगेटिवली चार्ज बॉडी जैसे इसके पास आएगी तो इस अनचार्ज बॉडी के अंदर जो मौजूद charged particles है वो अपना इंटरेक्शन शो करना चालू करेंगे with these outside charge particles. तो negative charges है, negative charges की तरफ कौन अट्रैक्ट हो जाएगा? सारे positive charges, है ना। तो इस बॉडी में जितने भी positive charges अवेलेबल है, है ना, वो सारे इस सरफेस पे आ जाएंगे जो सरफेस इस नेगेटिव बॉडी के क्लोज है। डेफिनेटली बॉडी छोड़ के charged particles बाहर कूद तो नहीं सकते क्योंकि वो बॉडी के अंदर बाउंडेड है, लेकिन एटलीस्ट बॉडी के अंदर वो जितना मैक्सिमम फेंस तक आ सकते हैं, जितने बाउंड्री तक आके चिपक सकते हैं, उतना चिपक जाएंगे। अब यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, है ना, टोटल यहाँ पे मैंने सेवन positive charges बनाए हैं जो जाके उस सरफेस के पास चले गए। तो सेवन negative charges जो है वो ऑफ कोर्स ऑपोजिट चले जाएंगे। मेरी बात समझ में आई, है ना? क्योंकि देखो ये अनचार्ज बॉडी थी, अनचार्ज बॉडी थी मतलब total number of positive charges and negative charges उस बॉडी पे इक्वल था, है ना। मैंने तो सिर्फ नेगेटिव बॉडी पास में लाई है, उसकी वजह से क्या हुआ, बॉडी पे अभी भी टोटल चार्ज जीरो ही है, लेकिन बस positive और negative charges का थोड़ा सा रीडिस्ट्रीब्यूशन हो गया, रीडिस्ट्रीब्यूशन हो गया या थोड़ा सा रीअलाइनमेंट हो गया। जो negative वाला negative बॉडी है उसके पास वाले सरफेस पे सारे positive charges आ जाएंगे और जो negative charges है वो उस बॉडी से रिपेल होके जो एकदम अदर एक्सट्रीम है वहाँ पर जाके एक्यूमुलेट हो जाएंगे। अब मैं क्या करूँगा, मैंने देख लिया कि ये बॉडीज, ये बॉडी के साथ तो ऐसा हो गया। अब मैं क्या करूँगा, एक वायर लूँगा और इसके इस एंड को ग्राउंड कर दूंगा। ग्राउंड कर देना मतलब, ग्राउंड कर देना मतलब यहाँ पे जितने भी ये एक्सेस इलेक्ट्रॉन थे ना इस सरफेस पे, उनको उठा के मैंने ज़मीन में डाल दिया। अब ज़मीन के बारे में ये बात समझ लो, इसके बारे में हम और आगे चल के डिटेल डिस्कशन करेंगे। दो चीज़ें याद रखना कि ज़मीन जो है that is infinite sink आप उसको बोल सकते हो। आप उसके अंदर कितना भी चार्ज उठाओ और उसको ज़मीन में डाल दो, ज़मीन सारा चार्ज एब्जॉर्ब कर लेगी, सारा चार्ज जो भी आप उसको दो, है ना। वही चीज़ हम इसलिए, आपने अगर अर्थिंग का कॉन्सेप्ट सुना होगा घर में, है ना, तो हम बोलते हैं ना कि कोई भी बॉडी है अगर, जैसे कोई कूलर वगैरह में जनरली होता है, कूलर में या फ्रिज में होता है जनरली, कि अगर आपके घर में अर्थिंग नहीं है तो बॉडी में अगर कोई भी एक्स्ट्रा करंट या एक्स्ट्रा चार्जेस आ रहे हैं तो उसके सरफेस पर, उस बॉडी के सरफेस पे बैठ जाते हैं। अगर आप उसको टच करोगे तो आपको करंट लग जाएगा।
है ना। अगर आप कूलर को टच करोगे आपको करंट लग जाएगा, अगर आप फ्रिज को टच करोगे आपको करंट लग जाएगा, या कोई भी आपके पास जनरली होते हैं घर में कभी-कभी ऐसे कुछ कुछ अप्लायंसेस में जैसे ही आप टच करते हो तो आपको करंट लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि उस बॉडी के ऊपर एक्स्ट्रा चार्जेस, एक्स्ट्रा करंट आने की वजह से एक्स्ट्रा चार्जेस आकर एक्यूमुलेट हो गए, है ना। और अगर आप चाहते हो कि वो एक्स्ट्रा चार्जेस वहाँ पर एक्यूमुलेटेड ना रहे तो आप बोलते हो कि इसकी अर्थिंग करनी पड़ेगी। अर्थिंग करनी पड़ेगी का अर्थ क्या है? अर्थिंग करनी पड़ेगी का अर्थ है कि आपको उसको कनेक्ट करना पड़ेगा ज़मीन से, सो that जो भी एक्स्ट्रा चार्जेस आ रहे हैं उस बॉडी के ऊपर वो सारे के सारे चार्जेस धरती में चले जाए। तो अर्थ इज़ इनफाइनाइट सिंक बोल सकते हो आप, ये जितने चार्जेस आप धरती को देना चाहो वो सारे एब्जॉर्ब कर लेगी। तो हमने क्या किया, हमने इसके इस एंड को अर्थ कर दिया, है ना। ये जो सिंबल है ये अर्थिंग होता है ना, तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि ये सिंबल अर्थिंग के लिए यूज़ किया जाता है ना। काफ़ी बार इस चैप्टर में क्वेश्चन सॉल्विंग के टाइम पे आपको ऐसा सिंबल दिखेगा, तो ये याद रखना कि इसका मतलब है अर्थिंग। अर्थ करने से दो चीज़ें याद रखनी है कि आपका जितना भी चार्ज आप दोगे धरती अपने अंदर ले लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी, ये पहली चीज़। दूसरी चीज़, पोटेंशियल ज़ीरो हो जाता है, है ना। तो पोटेंशियल ज़ीरो के ऊपर तो हालांकि हम काफ़ी डिटेल में आगे चल के डिस्कशन करने वाले हैं आगे के लेक्चर्स में, तो इसलिए इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान ना दें। बस याद रखें कि अर्थिंग करने से कोई भी बॉडी का पोटेंशियल ज़ीरो हो जाता है और साथ ही साथ वो जो अर्थ है, अर्थ में आप जितना चार्ज डालना चाहो डाल सकते हो। अब आपने क्या किया, इसके इस एंड को अर्थ से अर्थिंग कर दी, तो उससे क्या होगा, सारा negative चार्ज जो है वो धरती में चला जाएगा। और अब आप क्या करो, अब आप क्या करो, अब आपको फाइनल स्टेट में क्या दिखा, अब आप अपने negative बॉडी जो है जिसको आप पास ला के रखे थे आप उसको फेंक दो कहीं पे भी। अब आपको दिखेगा कि ये जो मेरे पास बॉडी है इसके ऊपर सिर्फ positive charges बचे। कितने थे, सात बनाए थे ना अपन ने, पाँच छः और सात बना देता हूँ, ठीक है। बस ये आपको दिख रहा है। तो यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आएगी, यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि किसी भी बॉडी के पास, किसी भी बॉडी के पास जो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है उसके पास अगर कोई भी नेट चार्ज नहीं है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि उसके पास में नंबर ऑफ चार्जेस ही ज़ीरो है। इसका मतलब ये है कि उसका जितना positive है उतना ही negative है। तो आपने क्या किया, इंडक्शन से, मतलब विदाउट कॉन्टैक्ट, आपने जो चार्ज बॉडी लाई उसके और इसके बीच में कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट करवाया नहीं करवाया, आपने बस उसको पास ला के उस अनचार्ज बॉडी के अंदर जो equal number of positive negative charges है उनका रीअलाइनमेंट करवाया और फिर जो फार्दर एंड था उसको अर्थ कर दिया। अर्थ करने से वहाँ के negative charges चले गए और आपकी जो बॉडी है वो पॉजिटिवली चार्ज हो गई। क्यों? क्योंकि उसमें उतने इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो गई। यही चीज़ ऑपोजिट चार्जेस के साथ भी किया जा सकता था। आप एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी लेके आते तो सारे negative charges उस तरफ चले जाते, आप positive वाले एंड को अर्थ कर देते तो सारे positive charges चले जाते। positive charges चले जाते का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन्स आके उसको न्यूट्रलाइज कर देते। अब जैसे ही आप जो आपकी इन्फ्लुएंस करने वाली बॉडी थी, जो आपकी इंडक्टिंग बॉडी थी, आप उसको लेके जाते दूर, अब आपके पास जो बॉडी बचती उस वो जो है वो नेगेटिवली चार्ज बन चुकी होती है ना। तो आप किसी भी अनचार्ज बॉडी को न्यूट्रल से कोई एक चार्ज पर लेकर आ सकते हो by using the method of induction. तो चार्जिंग बाय इंडक्शन का सीधा सीधा अर्थ है कि आपको without any direct contact, without any direct physical contact between the two bodies, सिर्फ आप उनके चार्जेस को इन्फ्लुएंस कर रहे हो रीअलाइन करने के लिए विदाउट टचिंग देम, बस उसके पास में आकर, और इस वजह से आप बॉडी को चार्ज कर पा रहे हो। This is another method जिसको आप बोलते हो चार्जिंग बाय इंडक्शन। समझ में आई? सॉरी सर लेट हो गया, नो वरी सर तक जितना मिस हुआ है अभी तक का इसको बस एक बार देख लेना है ना, आज रात को तो नहीं पर कल सुबह उठकर एक बार देख लेना, ठीक है। ये लेक्चर पूरा देख लेना बिकॉज आगे के लेक्चर्स में जो भी चीज़ें होगी बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगी इस लेक्चर में जो जो चीज़ें हमने डिस्कस की उसके ऊपर, तो इट इज़ बेटर कि आपको कॉन्टेक्स्ट पता रहे, है ना। सर सॉल्यूशन, सॉल्यूशंस ख़त्म कर लिया केमिस्ट्री का, ओहो सॉल्यूशंस ख़त्म कर दिए, अच्छा प्रैक्टिकल में <laughs> सही है। सर इसमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन अलग कैसे हो गए? क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स स्ट्रांग है। एग्जैक्टली तो इसमें क्या होता है, जब हम चार्जेस की बात करते हैं, it is a very good question Siddharth, जो आना भी चाहिए सबके दिमाग में। देखो क्या होता है ना कि आप समझना कि अब जब हम ये पूरा electrostatics पढ़ेंगे या जब भी हम चार्जेस की अब बात करेंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हर जगह, हम जिन चार्जेस की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं फ्री चार्जेस की। फ्री चार्जेस मतलब ऐसे चार्जेस जो एटम में बाउंडेड नहीं है at this point of time, है ना, ये फ्रीली अवेलेबल है सरफेस के ऊपर इधर उधर जाने के लिए। अब जैसे मैंने यहाँ पे सात positive सात negative बनाए, क्या इसका मतलब ये है कि इस बॉडी के ऊपर टोटल सिर्फ चौदह ही पार्टिकल्स थे, सात positive और सात negative ही थे? नहीं, सात positive फ्री चार्जेस थे, सात negative फ्री चार्जेस थे। बाकी सारे जो बाउंडेड चार्जेस है जो इलेक्ट्रॉन को छोड़ के बाहर, सॉरी एटम को छोड़ के बाहर नहीं आ सकते, वो वाले हैं जिनको हमने नहीं बनाया। जहाँ पे भी हम जिस भी चीज़ों की बात करेंगे, जहाँ पे भी हम चार्ज को रिप्रेजेंट करेंगे, जिस भी बॉडी के ऊपर हम चार्जेस शो करेंगे, ये सारे के सारे फ्री चार्जेस है जो बाउंडेड नहीं है न्यूक्लियस के साथ में, जो फ्रीली अवेलेबल है for transferring from one body to another. ठीक है, ओके जी, क्लियर, ओके। तो method of induction I hope समझ में आ गया होगा। मेथड ऑफ इंडक्शन में क्या हो रहा है, देखो चार्जिंग बाय कंडक्शन में हमने अनचार्ज बॉडी को चार्ज बॉडी से टच करवाया या कॉन्टैक्ट करवाया, तब जाके इनमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, है ना। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये जो अनचार्ज बॉडी थी ये अब एक चार्ज बॉडी बन गई, है ना। तो यहाँ पे इसके ऊपर मैं लिख देता हूँ कि चार्जिंग हो गई है ना, या चार्ज हो गई है बॉडी। उसी तरीके से मेथड ऑफ इंडक्शन में अब हमने दोनों चार्ज और अनचार्ज बॉडी को एक दूसरे के साथ टच नहीं करवाया, लेकिन फिर भी जो मेरी अनचार्ज बॉडी थी वो वापस से चार्ज हो गई है ना। तो इन इसकी भी मैं बोल सकता हूँ कि चार्जिंग हो गई। कैसे चार्जिंग हुई? जैसे सिर्फ इसके अंदर जितने भी equal number of positive and negative charges थे उनमें से मैंने किसी एक तरीके के, किसी एक टाइप के चार्जेस को उस बॉडी पे से हटवा दिया, जिससे अब उस बॉडी के ऊपर सिर्फ दूसरे प्रकार के ही चार्जेस बचे। ठीक है, क्लियर? ओके, आगे चलें। तो ये दूसरा हो गया। और हमारा जो आखिरी मेथड है, आखिरी method of charging a body है, वो फ्रिक्शन का है। फ्रिक्शन का क्या मतलब है? सीधी सीधी बात कि मेरे पास एक बॉडी है, मेरे पास दूसरी बॉडी है, दोनों बॉडीज़ को मैंने साथ में लिया और इनको साथ में लेके मैंने रब किया, रब किया। रब करने से क्या होगा कि कोई एक बॉडी जो है, कोई एक बॉडी जो है इसके ऊपर से चार्जेस दूसरे के ऊपर शिफ्ट करना चालू करेंगे, है ना। तो मान लेते हैं यहाँ पे मैं इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र दिखा देता हूँ कि इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र हो रहा है एक बॉडी से दूसरे बॉडी में। तो फाइनली क्या होगा? फाइनली ये होगा कि जब आप दोनों बॉडीज़ को देखोगे, वही की वही जो दोनों बॉडीज़ है उनको अगर आप देखोगे तो एक बॉडी जो है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट रहेगी, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मतलब पॉजिटिवली चार्ज गेन कर चुकी होगी, और जो दूसरी बॉडी है वो इलेक्ट्रॉन रिच हो जाएगी, मतलब उसके पास में negative charges आ चुके होंगे। तो मैंने क्या किया, वापस से मैंने एक इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल जो बॉडी थी उसको मैंने चार्ज करवा दिया by just rubbing with each other. अब रबिंग की वजह से इसके बहुत कॉमन एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे आप कोई लेते हो, है ना, कोई भी बॉडी आपने स्केल लिया, प्लास्टिक की स्केल ली, बालों में घिसी, फिर आप छोटे छोटे पेपर के टुकड़े करते हो, उसके पास लेके जाते हो, तो पेपर के टुकड़े उसकी तरफ खींचे चले जाते हैं, है ना। तो अगेन इसमें क्या हुआ है कि जब आप बालों से इसको घिस रहे हो तो आपके बालों और प्लास्टिक स्केल के बीच में आ, कुछ चार्ज ट्रांसफ़र होता है, जिसकी वजह से जो आपके बाल और आपके आपकी प्लास्टिक की स्केल जो थी, जो दोनों पहले अनचार्ज थे, अब वो चार्ज हो गए, और अब वो चार्ज हो गए तो इसीलिए अब उनके पास चार्जेस है और वो अब दूसरी चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट है, रिपेल कर पा रहे हैं। सही है। उसी तरीके से बलून के साथ भी ये देखा होगा आपने, बलून का आप बाल में रब करते हो, दीवार पे रखते हो तो दीवार पे लटक जाता है जब तक उसके ऊपर वो चार्जेस रहते हैं। थोड़ी देर बाद वो नीचे गिर जाएगा, पर तब तक वो स्टिक कर जाता है दीवार के ऊपर, है ना। तो अगेन यहाँ पे भी क्या हो रहा है, और इसका अगर आप एनसीईआरटी में जाके देखोगे तो एनसीईआरटी में आपको दिखेगा कि एक आपने ग्लास रॉड ली और सिल्क का या वुल का कपड़ा लिया और फिर उनको रब किया, है ना। तो जो आपकी रॉड है आप उसको रब कर रहे हो उस कपड़े के साथ में, तो उस रबिंग की वजह से कपड़े पे से या तो चार्जेस रॉड पे चले जाएंगे या रॉड पे से चार्जेस कपड़े पे चले जाएंगे, और इस वजह से अगेन जो आपकी रॉड है वो या तो पॉजिटिवली चार्ज या तो नेगेटिवली चार्ज हो जाएगी, है ना। तो वाला भी जो पैराग्राफ पूरा गिवन है एनसीईआरटी में, वाला पोर्शन भी एक बार पढ़ लेना।
तो ये हमारे तीन सबसे प्रोमिनेंट वेज है ऑफ चार्जिंग अ बॉडी। तो अगर मेरे पास कभी भी अनचार्ज बॉडी है तो पहला, या तो मैं किसी अनचार्ज बॉडी को किसी चार्ज बॉडी के साथ कनेक्ट कर लूँ तो चार्ज ट्रांसफ़र हो जाए। दूसरा, या तो मैं एक चार्ज बॉडी के इन्फ्लुएंस में दूसरी अनचार्ज बॉडी लाकर उसके ऊपर चार्ज सेपरेशन करवाऊँ और कोई एक टाइप के चार्जेस को ग्राउंड करवा दूँ तो बॉडी के ऊपर दूसरे तरीके के ही चार्जेस बचेंगे, जिस वजह से वो, अ, चार्ज हो जाएगी, है ना। और फिर तीसरा मेथड है जहाँ पे हम दोनों बॉडीज़ को रब करते हैं, रब करने से एक बॉडी से चार्जेस दूसरे बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, and this is known as charging by friction, है ना। तो ये तीन मेथड थे of charging the body. So with that we come to an end for our today's discussion, है ना। हमारा लेक्चर नंबर टू जो कल होगा वहाँ पे हम डिस्कस करना है Coulomb's Law के बारे में। आज का लेक्चर सारी फंडामेंटल चीज़ों को क्लियर करने के लिए था। आप ट्वेल्थ में एंटर कर रहे हो, आप पहला चैप्टर पढ़ रहे हो Electric Charges and Fields का, जहाँ पे हमारा अभी से लेके ये पूरे चैप्टर में हमारा जो बेसिस है वो सिर्फ इलेक्ट्रिकल चार्जेस होने वाले हैं। और इसीलिए it was very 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 important कि हम इलेक्ट्रिकल चार्जेस को बहुत डिटेल में समझें और उसकी सारी प्रॉपर्टीज़ को भी जानें, सो that इन चार्जेस को हम जितना अच्छे से समझेंगे उतना इनकी स्टडी करना हमारे लिए आसान होगा, है ना। तो I hope कि आज के लेक्चर में जितनी चीज़ें हमने चार्जेस के बारे में कवर करी वो सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। कहीं भी कोई भी कन्फ्यूजन, क्वेश्चन, क्वेरी, डाउट कुछ भी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। I will be more than happy to help you out with the solution of it. सही है सर, और पढ़ाओ दो प्लीज़। <laughs> सार्थक, आज के लिए मैंने बस इतना ही, अ, प्लान किया हुआ था, है ना। मतलब आगे और भी है, आगे Coulomb's Law के ऊपर फिर हमारे पास और स्लाइड्स है, लेकिन फिलहाल हम लेक्चर नंबर वन में जो हमको चार्जेस के बारे में कवर करना था। एनीवेज वन आवर फोर्टी टू मिनट्स के लगभग हमारा लाइव हो चुका है ना। तो आज के लिए इतना ही था, लेकिन yes tomorrow when we come back तो हम Coulomb's Law के बारे में डिस्कशन करेंगे। Coulomb's Law हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं कल, है ना। तो जिन लोगों को आइडिया होगा सिलेबस का, मैं बता दूं कि हम Coulomb's Law क्या होता है वो देखेंगे, उसका वेक्टर फॉर्म देखेंगे, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन देखेंगे, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं Coulomb's Law से रिलेटेड वो सारा डिस्कशन हम कल के लेक्चर में करने वाले हैं। सो इसलिए कल का लेक्चर भी इंपॉर्टेंट रहेगा। और Electric Charges and Field, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि electrostatics वाला जो पूरा पोर्शन है जहाँ से आपका ट्वेल्थ सिलेबस स्टार्ट होता है, that is a fairly long, uh, syllabus, that is a fairly long chapter, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं चैप्टर में कवर करने के लिए। तो Electric Charges and Fields जो है वो अच्छा खासा लंबा चलने वाला है चैप्टर, ठीक है। तो आप कम से कम मिनिमम से मिनिमम टेन लेक्चर्स तो मान के ही चलो, मिनिमम रहने वाले हैं टेन लेक्चर्स तो। वैसे तो I think कि ज़्यादा जाएगा उससे, पंद्रह करीब लेक्चर्स तक वो चला जाएगा ऐसा मुझे लगता है at this point of time. देखते हैं कितना कितना हम कवर कर पाते हैं, बट येस एनीवे जो total number of content hours है वो तो उतना ही रहेगा, है ना। अगर मैं नंबर ऑफ लेक्चर्स कम करना चाहूँ तो एक लेक्चर ही और लंबा हो जाएगा, है ना। बट कुल मिला के आपको जितने घंटे का देखना है लेक्चर वो तो पूरा <laughs> देखना ही पड़ेगा, है ना। बस मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये चैप्टर आपको स्टार्टिंग में ऐसा लगेगा कि यार this is too much to study, बहुत लंबा है, क्यों इतनी सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं, लेकिन दो से तीन क्वेश्चंस हर साल जेईई मेंस के कोई भी पेपर में आपको देखने मिल रहा है, तो it is a big deal, it is a big deal. आठ से बारह मार्क्स बिल्कुल आसान नहीं होते, अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो सोलह मार्क्स, चार क्वेश्चन भी आपको मिल, देखने मिल सकते हैं। सोलह मार्क्स आपके रैंक को कहीं से कहीं पहुंचा देगा। एक एक मार्क्स से आपके रैंक्स में बहुत बहुत नंबर्स का डिफरेंस आता है। तो इसलिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इस सीरीज़ को Electric Charges and Fields को लेक्चर नंबर वन से देखना चालू करें और पूरा की पूरी सीरीज़ जो है वो लेक्चर बाय लेक्चर देखते चलें। सही है। So with that we come to an end. हाँ, आगे का टॉपिक है कौन सा? इन क्वेश्चंस। अच्छा हाँ, क्वेश्चन Coulomb's Law. हाँ, कल के लेक्चर में हम Coulomb's Law देखेंगे, पूरा समझ लेंगे और फिर उसके क्वेश्चंस, मेरे पास बहुत क्वेश्चंस है Coulomb's Law के लिए, तो लगभग दस बारह क्वेश्चंस तो मिनिमम से मिनिमम मैं करवाऊंगा आप लोगों को, जिनमें से मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस या तो जेईई मेंस में या तो जेईई एडवांस में या तो नीट में पूछे हुए ही सवाल रहेंगे। वो आपके कॉन्सेप्ट बिल्डिंग को भी स्ट्रॉन्ग करेंगे, आपको एग्जाम के लेवल, एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसका भी आइडिया देंगे। तो इसलिए वो सारा का सारा हम लेक्चर नंबर थ्री में कवर करेंगे, है ना। तो this is what the current plan is, let's see how things go, है ना। I hope कि आज के लेक्चर से आपको बहुत सारा वैल्यू मिला होगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है कि आप जाके चैनल सब्सक्राइब कर लें। अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को प्लीज़ शेयर कर दें जो अभी ट्वेल्थ की बिगिनिंग कर रहे हैं, स्टार्टिंग से फर्स्ट, फर्स्ट चैप्टर के फर्स्ट लेक्चर से अगर देखना स्टार्ट करेंगे तो जैसा ये चैनल आप लोगों की हेल्प करते आ रहा है अभी तक और आपको इलेवेंथ में भी इतनी हेल्प करी है, अगर वैल्यू ऐड हो रही है सही में तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करना, इस चैनल को फटाफट से ग्रो करने में हेल्प करना। And I will see you again in the next lecture, है ना। आ, किसके बारे में बोल रहे हो? डीटीयू के बारे में, हाँ सुना तो है, राइट। ओके, करेंगे हम इसके बारे में बात, लेकिन कल, कल कंटिन्यू करते हैं, है ना। For now let's wrap this session up. So I will see you again in the next lecture. हाँ, चैनल को शेयर जरूर कर देना, एक बार जाते जाते स्ट्रीम को लाइक कर दो अगर नहीं किया है तो। And we'll meet again tomorrow, रात ग्यारह बजे फिर से मिलेंगे, है ना। And be happy, be safe, take care, bye bye.